हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास ट्वेल्थ का जो हमारे पास वन शॉट चल रहा था सांतत्य तथा अवकलनीयता का पार्ट टू। आज इसका भाग दो हम लोग करने वाले हैं। पहला भाग हम लोगों ने देख लिया था सांतत्य अवकलनीयता के बारे में। पहला पार्ट बड़ा था, ये मतलब चैप्टर ही थोड़ा बड़ा था, इसलिए मुझे दो पार्ट में करना पड़ा, जैसा मैंने आपको बताया भी था। पहले पार्ट में हम लोगों ने सांतत्य के बारे में पूरी बातें कर ली थी कि सांतत्य क्या होती है, उस पर आधारित जो क्वेश्चन बनते हैं। मतलब कि हम लोगों ने जो बात करी थी वो 5.1 एक्सरसाइज के बारे में पूरी फिनिश कर ली थी। 5.1 जो एक्सरसाइज हम लोगों को दी गई है, बहुत सारे प्रश्न दिए गए उसमें और बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। दो क्वेश्चन तो मिनिमम लिख लो, वहां से आएंगे ही दो क्वेश्चन कंफर्म है। एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, एक थोड़ा शॉर्ट में हो सकता है, दो तीन नंबर में हो सकता है, तीन नंबर में ज्यादा शॉर्ट, एक नंबर में तो वैसे भी उससे क्वेश्चन बहुत कम चांस होते हैं बनने के, या तो तीन नंबर में आएगा या फिर पांच छह सात नंबर में आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो एक तो वो क्वेश्चन पक्के हैं, दो क्वेश्चन तो 5.1 हम लोगों ने वहां से पक्की कर ली। उसके बाद 5.2 मैंने स्टार्ट कर दी थी, बेसिक पार्ट वहां से स्टार्ट हो गया था, अवकलन का पार्ट स्टार्ट हो गया था, हमने फार्मूले सारे लिख लिए थे और अवकलन का श्रृंखला नियम भी समझ लिया था कि अवकलन का श्रृंखला नियम से, मतलब किसी फलन का अगर अवकलन ज्ञात करना है श्रृंखला नियम से, मतलब कि फलन जो हमारे पास दिए गए हैं वो आपस में मिक्स रूप में है तो उनका अवकलन कैसे करना है, तो उनकी बात हमने श्रृंखला नियम में कर ली थी। 5.2 हमने स्टार्ट कर ली थी, ठीक, 5.2 हमने स्टार्ट कर ली थी और उसमें अस्पष्ट फलनों का अवकलन भी देख लिया था, जहां हमने देखा था कि एक्स वाई फलन जो थे वो बीच में मिक्स रूप में दिए जाते थे। हम पूरी लाइन का एक्स के सापेक्ष अवकलन कर देते थे, जहां dy by D x बनता था सबको एक साइड लेके और दूसरी साइड पक्षांतर कर देते थे और पूरा dy by D x हम लोग निकाल लेते थे आराम से। जहां जहां अलग अलग बनता था सबको एक साइड लेके कॉमन लेके उस साइड भेज के बाकी dy by D x आराम से निकाल लेते थे। 5.2 में ही अगला पार्ट था हमारे पास प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों का अवकलन, उसी से हम स्टार्ट करेंगे, वहीं से बात करेंगे आज। प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों का अवकलन जो है वो हमें करना है। एक बात समझ लेते हैं, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों का जो हमें अवकलन करना है उसकी अगर हम बात करें तो हम लोगों ने सेकेंड चैप्टर पढ़ रखा है प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन। अगर हम उस चैप्टर की बात करें तो उस चैप्टर का बहुत सारा उपयोग यहाँ पर हम प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के अवकलन में करेंगे। वैसे हम लोगों ने फार्मूले लिख लिए थे प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के, सीधे साइन इनवर्स एक्स का, कॉस इनवर्स एक्स का, टेन इनवर्स एक्स का, सेक इनवर्स एक्स का, कॉसेक इनवर्स एक्स का, सारे त्रिकोणमिति अनुपातों का हमने फार्मूला लिख लिया था जो प्रतिलोम त्रिकोणमिति अनुपात थे। अब अगर जैसे हमें इस प्रकार के फलन दिए गए, एक हमारे पास प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन है y equal to cos inverse two x upon one plus x square, x belong less than minus one से वन के बीच में है, उससे कोई दिक्कत नहीं, हमें अवकलन करना है, dy by D x हमें यहाँ पर निकालना है, तो हम डायरेक्टली अवकलन नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम dy by D x निकालें और कॉस इनवर्स एक्स का सीधे फार्मूला लगाया कि सर वो फार्मूला हमें पता है कि वन अपान अंडर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस वन या वन माइनस एक्स स्क्वायर जो भी फार्मूले हैं वो फार्मूला सीधा हम लगा के सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। नहीं, अगर हम ऐसे करने बैठे तो बहुत लंबा हो जाएगा क्वेश्चन, बहुत लेंदी हो जाएगा और आपको बहुत सारा उसमें देखेंगे तो टाइम चला जाएगा बहुत सारा। हमें क्या करना है, थोड़ा सा दिमाग लगा के, थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क करके, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करके हमें पहले प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन को हल करना है। जैसे हमने क्वेश्चन हल किए थे ना, ऐसे क्वेश्चन हम लोगों ने देखे थे सेकंड एक्सरसाइज में, हम x का कोई मान यहाँ पर मानते थे, रखते थे और इसको सरलतम रूप में लाते थे। जब ये सरलतम रूप में आ जाएगा तब अवकलन करना बहुत आसान हो जाएगा। आंसर वैसे भी आ जाएगा डायरेक्ट अगर करने अवकलन शुरू हो जाए, लेकिन हमें आज ही आंसर लाना है, कल नहीं लाना है। हमें आंसर आज ही लाना है क्योंकि एक ही क्वेश्चन नहीं करना है, केवल क्वेश्चन बहुत सारे करने। तो इसको सरलतम रूप में लाएंगे, उसके लिए हम यक्स का कुछ मान मानते हैं और इसको सरल करते हैं। हमेशा कोई ना कोई अंदर फार्मूला बनता है, ये आपने पढ़ा हुआ है, कैसे बनता है, क्या मानना होता है, क्यों यही मानना होता है, वो सब चीजें अभी हम समझ लेते हैं। छोटी छोटी सी बातें अभी समझ में आ जाएंगी। जैसे ये हमें फलन एक दिया गया है, क्या y बराबर cos inverse two x upon one plus x square. अब यहां पर x का कोई मान रखते हैं जिससे कुछ सरल हो और ये cos inverse से कुछ cos अंदर बन के और इसको हटा के कुछ सरल रूप में बना सके, सरल रूप में लाना है। अब एक चीज देखो, अगर हम x की जगह मान लो साइन थीटा रख देते हैं, साइन थीटा रखो तो two sine theta upon one plus sine square theta कुछ होता है? कुछ नहीं होता है। कॉस रखो, two cos theta upon one plus cos square theta कुछ होता है? कुछ नहीं होता। One plus cos square theta भी नीचे कुछ नहीं करेगा, one plus sine square theta भी कुछ नहीं बनेगा। अगर टेन थीटा रखें, अगर हम टेन थीटा रखते हैं तो two tan theta upon one plus tan square theta किसका फार्मूला होता है? साइन टू थीटा का फार्मूला होता है। हमने पढ़ा है, माइनस होता है तो वो टेन टू थीटा का होता है, प्लस होता है तो साइन टू थीटा का होता है। रख के देखते हैं कुछ ना कुछ तो बनेगा। माना यहां से डायरेक्टली ऐसे ही लिखना है, माना x बराबर टेन थीटा, हमने क्या मान लिया, x बराबर हमने टेन थीटा मान लिया। आगे थीटा कहीं उपयोग आएगा तो थीटा यहां से निकाल लेते हैं, थीटा बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स। अभी तो हम सीधे पहले स्टार्ट करते हैं वैल्यू रख के, y बराबर यहां से हो गया कॉस इनवर्स टू, x की जगह रख दो, क्या माना है टेन थीटा रख दो, two tan theta upon one plus tan square theta. जैसे ही हमने टेन थीटा रखा, हमने देखा सर ये अंदर फार्मूला बन गया, किसका फार्मूला बन गया, साइन टू थीटा का बन गया, तो रख दो इसके अंदर साइन टू थीटा, तो ये हमारे पास क्या बन गया, साइन टू थीटा। समस्या एक थी, यही क्वेश्चन हमने क्यों लिया, इसी वजह से लिया कि बाहर तो कॉस है लेकिन अंदर साइन बनना है, और कॉस को साइन में या साइन को कॉस में आराम से हम बदल सकते हैं। हमें पता है कि sine 90 minus theta cos theta होता है, या कॉस को साइन में बदलना है तो cos 90 minus theta sine theta होता है। तो बस साइन को हमें कॉस में बदलना है, बदल लो आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं। वाई बराबर यहां से हो जाएगा cos inverse cos 90 minus theta हो जाएगा साइन थीटा, और थीटा की जगह टू थीटा है तो टू थीटा रख दो, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। अब यहां से कॉस कॉस को हम समझ लेंगे, क्या बचेगा, पाई बाई टू माइनस का टू थीटा। सीधा हमारे पास यहां से बचा y बराबर पाई बाई टू माइनस का टू थीटा। थीटा की वैल्यू हम ऊपर निकाल चुके हैं कि टेन इनवर्स एक्स के बराबर है, रख दो। Y बराबर हो गया pi by two minus two tan inverse x. अब सीधा x के सापेक्ष अवकलन करो। अब अवकलन कर रहे हैं, अभी तक तो simple second exercise second chapter का ही पार्ट चल रहा था। अब अवकलन करोगे दो लाइन में अवकलन खत्म हो जाएगा। अगर हम डायरेक्टली स्टार्ट करते कॉस इनवर्स का फार्मूला लगा के तो ये एक पेज दो पेज ले जाता है क्वेश्चन, ऐसे डायरेक्टली आसानी से हो जाएगा। एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर जैसे ही एक्स के सापेक्ष यहां से अवकलन करोगे क्या हो जाएगा, dy by by d x बराबर पाई बाई टू कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, माइनस टू, टू ऐसे टेन इनवर्स एक्स का पता ही है, one upon one plus x square रख दो, one upon one plus x square अवकलन हो गया। तो d y by d x sir यहां से निकल कर आ गया माइनस का two upon one plus x square. ये हमारे पास इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन होकर आंसर निकला है। क्लियर सभी को? कोई डाउट, कोई समस्या है यहां तक? बेहद आसान होते हैं, बस थोड़ा सा हमें यहां पर सिंप्लीफाई करना होता है, सरलतम रूप में लाना होता है, थोड़ा सा सेकेंड चैप्टर का उपयोग करना है, थोड़ा सा हमें दिमाग लगाना है, कुछ ना कुछ अंदर यहाँ पर फार्मूला बनेगा। कभी कभी डायरेक्ट यहाँ पे लिख देगा, मान लो यहाँ पे अगर x की जगह लिख के सीधा त्रिकोणमिति फलन दे दे कि two sine x upon one plus sine square x, तो उनको आपस में हल करेंगे, फिर मानना नहीं होगा, सीधे अंदर साइन वाले फलन जो होंगे त्रिकोणमिति फलन उनको हल करके अंदर कुछ ना कुछ बनेगा फार्मूला, ऐसे ही कुछ बन जाएगा आराम से। ठीक, ये हो गया हमारे पास प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का एक क्वेश्चन जो हमारे पास 5.2 का है। एक और क्वेश्चन करते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का, एक और अच्छा क्वेश्चन हमने लिया है। ये क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है, हमने बीच बीच से क्वेश्चन लिए, पंद्रह नंबर नंबर पे ना जाना, ये तेरह नंबर लिखा था तो मैंने ncert के बीच बीच से क्वेश्चन उठाए, सिलेक्टेड क्वेश्चन उठाए जो बेहद इंपॉर्टेंट है, कभी ना कभी प्रीवियस ईयर आए हुए हैं या फिर आपके आने के उन क्वेश्चंस के आने की संभावना बहुत ज्यादा है, तो उसी प्रकार के क्वेश्चन हमने लिए हुए हैं। कह रहा है निम्नलिखित प्रश्नों का dy by D x हमें यहां पर भी ज्ञात करना है। y बराबर हमें क्वेश्चन में दिया है sec inverse one upon two x square minus one, ये हमें यहां पर एक फलन दिया हुआ है। क्या माने अच्छा x का मान, मान लो x बराबर रख के देख लिया करो, कभी लगा करे कि सर यहां पर टेन थीटा ही क्यों माना, कुछ और क्यों नहीं माना, तो रख के देख लिया करो कि साइन रखने से कोई भला ही नहीं होना, कुछ होना ही नहीं है, कुछ बनेगा नहीं। कॉस रखोगे कुछ होना ही नहीं है, फंसे रह जाओगे उसी में, हो सकता है और कुछ फंस जाओ जाके और कुछ बने भी ना। अब यहां पर x की जगह साइन थीटा रखते हैं तो two sine square theta minus one कुछ होता है नहीं, क्योंकि one minus two sine square theta जरूर होता है। क्या होता है वो होता है कॉस टू थीटा, लेकिन यहां पर आगे लिखा है टू साइन स्क्वायर थीटा नहीं होता है। अगर कॉस रख दें तो क्या हो जाएगा, टू कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस का वन, और two cos square theta minus one आपको पता है कॉस टू थीटा होता है, बनेगा अंदर फार्मूला। तो यक्स बराबर अगर कॉस थीटा रखेंगे तो कोई ना कोई फार्मूला बनना है, तो वही काम करते हैं, सीधा कॉस थीटा ही रखते हैं सर। तो स्टार्ट करते हैं, लिखते हैं माना वैसे ही x बराबर कॉस थीटा, तो यहां से थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं क्योंकि आगे यूज आता ही है कॉस इनवर्स एक्स, रख दो कॉस थीटा, तो y बराबर हो गया यहां से sec inverse one upon two x की जगह रख दो two cos square theta minus का वन।
ठीक, two cos square theta minus one क्या हो गया, कॉस टू थीटा हो गया, रख दो cos two theta, sec inverse ये हो गया one upon cos two theta, और one upon cos two theta ऊपर सेक टू थीटा हो जाएगा, सेक सेक को आपस में समझ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो y बराबर हो गया sec inverse sec two theta, और सेक को सेक को आपस में समझ लिया इनको, तो y बराबर क्या हो जाएगा टू थीटा। थीटा की वैल्यू यहां से उठा के रख दो, थीटा क्या हो जाएगा टू कॉस इनवर्स एक्स। तो यहां से अब हमारे पास y बराबर टू कॉस इनवर्स एक्स सरलतम रूप में आ चुका है। अब सीधा x के सापेक्ष यहां से क्या करेंगे, अवकलन, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर कर दो अवकलन, कोई दिक्कत नहीं, dy by D x हो जाएगा, dy by D x बराबर टू तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, dy by d x cos inverse x, ठीक। तो यहां से हो गया dy by D x बराबर two one upon under root के अंदर one minus x square, minus के साथ होता है तो माइनस चिन्ह लगा लो, और यहां से हो जाएगा माइनस का टू अपॉन अंडर रूट के अंदर one minus x square, answer आ गया, ये आ गया dy by D x. आसानी से सॉल्व हो जाते हैं, बस थोड़ा सा ही हमें सोचना है कि क्या x की जगह ऐसा मान रख दें सर ताकि कुछ सरलतम रूप बन जाए। अवकलन तो सिर्फ देखो तीन लाइन का है, दो तीन लाइन का है, लेकिन ये पार्ट जो है, ये पार्ट थोड़ा समझदारी का है कि यहां पर हमें क्या मानना है जिससे कुछ अंदर फार्मूला बने और क्वेश्चन सरलतम रूप में आ जाए और क्वेश्चन आसान हो जाए। ऐसे करते तो सेक इनवर्स एक्स का तुमने फार्मूला देखा ही है कि क्या फार्मूला है, one x upon under root के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस वन, फिर एक्स की जगह तुम क्या क्या रखोगे, ये रखोगे क्योंकि एक्स की जगह ये है, फिर ये रखोगे सबकी जगह, फिर उसको अवकलन करोगे अलग से, तो बहुत बड़ा फैल जाएगा, समेटते समेटते शाम हो जाएगी। तो इस वजह से आराम से सरलतम रूप में लाओ, फिर आराम से अवकलन कर दो। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं जो प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन पर बेसिक क्वेश्चन बनते हैं। अब कुछ अच्छे लेवल का क्वेश्चन करते हैं, ये तो हो गए आराम से, क्या आराम से मानो, सरलतम रूप पे लाओ और अवकलन कर दो। इसी पर एक विविध प्रश्नावली का हमने क्वेश्चन लिया है, बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पर है, इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है, समझते हैं कि क्या क्वेश्चन दिया गया है। साइन इनवर्स टू की power x plus one, one plus four की पावर एक्स लिखा हुआ है। करते हैं इसको, ध्यान से देखेंगे, समझो। साइन इनवर्स ये टू की पावर x प्लस वन लिखा है, तो इसको हम क्या टू की पावर x इंटू टू की पावर वन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, गुणा में घातें जुड़ती हैं, आधार समान है, घातें जुड़ के x प्लस वन हो जाएगा, ठीक। वन प्लस फोर की पावर x को हम क्या लिख सकते हैं, टू की पावर टू की पावर x, ये लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं, क्योंकि टू की पावर टू फोर होता है तो फोर की पावर हमने x रख लिया। अब ध्यान से साइन इनवर्स, अगली स्टेप में हमने क्या किया, टू की पावर वन टू आगे लिख लिया और टू की पावर एक्स लिख लिया, ठीक, इसको आगे लिख लिया, इसको पीछे लिख लिया, गुणा में आगे पीछे लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं।
अपॉन वन प्लस, यहां पर भी एक काम किया, इसको मैंने टू की पावर x की पावर टू लिख लिया। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझना। मैंने टू की पावर x को x नीचे लिख लिया, ये टू ऊपर लिख दिया, आपस में चेंज कर दिया। पता है आपको कि घात के ऊपर घात होती है तो ये गुणा होता है हमेशा, दो की घात x होगी तो दो एक्स हो जाएगा तो भी, और x की घात दो भी होगी तो भी x दो एक्स हो जाएगा। ऐसा कोई नहीं सोचना कि जैसे x की घात x की घात दो लिखी, इसका मतलब क्या है, x की घात टू एक्स, ना कि x की घात एक्स स्क्वायर कर देना। हमेशा ये घात के ऊपर अगर घात लगी है तो इनका आपस में क्या होगा, गुणा होगा, तो टू एक्स होगा। और चाहे हम ये लिख दें टू की पावर एक्स, तो भी इनका गुणा होकर यही आएगा। दोनों बातों का मतलब सेम है कि हम चाहे x की पावर x की पावर टू, घात की घात है तो ये आपस में गुणा होकर यही x की पावर टू एक्स बनेगा, चाहे टू की पावर x हो तो भी गुणा होकर टू एक्स ही बनेगा। वही मैंने किया, ये टू की पावर टू की पावर x है तो ये आपस में गुणा होकर टू एक्स बनेगा, और चाहे x की पावर टू कर दो तो भी गुणा में होकर टू एक्स बनेगा। तो घात की घात गुणा होती है। बस यही तक हमारे पास इंपॉर्टेंट स्टेप है। अब एक आप काम करेंगे कि आप एक चीज देखो, पहले वाला क्वेश्चन आओ, सबसे पहले वाला क्वेश्चन, सबसे पहला जो मैंने यहां पर किया, यहां पे क्या था, two x upon one plus x square, यही था। और यहां पर आओ इस वाले क्वेश्चन में two x upon one plus x square, बस x की जगह पर यहां पर टू की पावर x। Same question वैसे ही बन गया जो मैंने पहला आपको कराया। यहां पर टू की पावर, यहां पर x है x, और यहां पर क्या है, यहां पर x की जगह टू की पावर x है, ये टू की पावर x है, ये टू की पावर x है। तो two x upon one plus x square में हमने क्या माना था, x बराबर टेन थीटा, तो x बराबर माना था, यहां पर पूरे तुम टू की पावर x की जगह आप क्या करो, टेन थीटा मान लो। अगर आप केवल x की जगह मानोगे तो घात में कुछ बनेगा, वो ज्यादा टफ हो जाएगा। आप सीधे यही करो कि टू की पावर x को हम क्या मानते हैं, यहां से लिखते हैं माना टू की पावर x बराबर टेन थीटा। इससे क्वेश्चन बेहद आसान हो जाएगा। जैसे यहां टेन थीटा मानेंगे तो two tan theta upon one plus tan square theta हो जाएगा, फार्मूला बन जाएगा सीधे साइन टू थीटा का, बाहर से समझ लेंगे साइन को, आसान हो जाएगा। सीधा बस यही बनाने के लिए, इसी फॉर्मेट में बनाने के लिए मैंने ये काम किया। यही दो लाइनें बेहद इंपॉर्टेंट है, बाकी काम आराम से हो जाएगा। अब देखो यहां से हम थीटा का मान निकालें तो टेन इनवर्स टू की पावर एक्स, ठीक, टू की पावर एक्स की जगह टेन थीटा रख देते, रखो, यहां से हो गया साइन इनवर्स टू इंटू इसकी जगह रख देते हैं सीधा tan theta upon one plus tan square theta. तो two tan theta upon one plus tan square theta होता है सर साइन टू थीटा, तो ये हो जाएगा साइन टू थीटा। साइन से साइन को समझ लिया, बचा टू थीटा, थीटा की जगह वैल्यू रख दो, क्या है टू टेन इनवर्स टू की पावर एक्स। बस ये आ गया हमारे पास सरलतम रूप। ये हमारे पास क्या आ गया, यहां से सरलतम रूप में आ गया। ये जो फलन था ये हमने सरलतम रूप में कर लिया, जो हमें इनवर्स फलन दिया गया था सरलतम रूप में कर लिया। एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, जो ये स्टेप करिए इंपॉर्टेंट है।
टू की पावर एक्स प्लस वन गुणा में लिखी थी दोनों घातें, मैंने इसको क्या किया, टू की पावर एक्स टू की पावर वन लिख लिया, ठीक, क्योंकि आधार समान है, घातें जुड़ जाएंगी, वही चीज आ जाएगी। फोर को मैंने टू की पावर टू लिख लिया, फिर मैंने इस चीज को पलट लिया, एक्स को नीचे टू को नीचे, क्योंकि ये ऊपर नीचे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि दोनों का गुणा ही होता है, चाहे टू में एक्स का गुणा करो चाहे एक्स में टू का गुणा करो, दोनों की बात टू एक्स ही रहेगी, तो वही मैंने कर लिया। और इस टू को आगे लिख लिया तो टू टू की power x upon one plus two की पावर एक्स का स्क्वायर हो गया। टू की पावर एक्स की जगह आपने टेन थीटा रख दिया तो two tan theta upon one plus tan square theta formula बन जाएगा साइन टू थीटा का, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब इसी को लिख लेते हैं y बराबर सीधा, y बराबर हमारे पास आ गया मान लो टेन इनवर्स टू की पावर x, सीधा x के सापेक्ष अवकलन कर लेते हैं, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर अवकलन कर दो, dy by d x equal to two तो कांस्टेंट है बाहर ले लो, dy by d x tan inverse two की पावर x, ठीक। तो dy by D x बराबर आ गया टू, टेन इनवर्स का अवकलन क्या होता है, x की जगह टू की पावर x है बना रहेगा, one upon one plus x square होता है, one upon one plus x square, x की जगह टू की पावर x है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, और dy by d x two की पावर x का दोबारा से हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर टू की पावर x था, x की जगह पे तो one upon one plus x square, x की जगह टू की पावर x इसका स्क्वायर हो गया। dy by D x क्या आ गया, यहां से आ गया dy by d x equal to two तो ये हो गया अपॉन वन प्लस, इनका यहाँ पे गुणा कर देते हैं तो टू की पावर टू एक्स हो गया, कोई दिक्कत नहीं। टू की पावर एक्स का अवकलन क्या होगा, ए की पावर एक्स वाला फार्मूला, ए कांस्टेंट होता है, एक्स हमारे पास कोई चर है तो ए की पावर एक्स वाला फार्मूला का अवकलन क्या होता है, ए की पावर एक्स और लॉग ए, ए क्या है हमारे पास टू, तो लॉग टू आ जाएगा। ये टू की पावर वन है, ये गुणा में टू की पावर एक्स है, तो टू की पावर यहां से थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख देते हैं, आंसर तो आ ही गया है, टू की power x plus one upon one plus two की power two x log a, answer आ गया। बस यहाँ पे टू की पावर वन था, टू की पावर एक्स था, तो घाते जोड़ दिए क्योंकि गुणा में है, दोनों आधार समान है, जोड़ दिया है, बाकी आंसर आ चुका है आपका, आंसर आपका सही है। जिसको आ रहा है साथ साथ करते चलो, कॉपी पेन पे साथ साथ करते चलो, प्रैक्टिस हो जाएगी और अब सब चीजें आसानी से समझ में आ जाएंगी कि कहाँ पे फंस रहे हो तुम, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी वहीं से। क्लियर है सभी को क्वेश्चन? बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विविध प्रश्नावली में विविध उदाहरण में दिया गया है, शायद उनतालीस या पैंतालीस नंबर पे है क्वेश्चन, और बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है दो तीन बार। लॉन्ग में बनता है ये क्वेश्चन, मतलब लॉन्ग में क्या बोले तो बीच वाले में चार से पांच नंबर में बनता है, क्योंकि ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज इसने कर ली फिर तो ये तो कर ही लेगा, ये तो आसान है, क्योंकि यहां से मानना फिर अवकलन तो वो कर ही लेगा, फार्मूला लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा। ठीक है, लॉग ए लिख दिया, लॉग टू कर लेना उसे भाई।
ठीक, चले आगे, क्लियर है यहां तक। ये बात हो गई हमारे पास प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के अवकलन पर। प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के अवकलन अगर हम ये क्वेश्चन कर पा रहे हैं, हम आराम से क्वेश्चन करके आएंगे, या तो डायरेक्ट आएगा कि x का मान रखो, कहीं x का मान रख के कुछ सॉल्व करना होगा। यहाँ पे हो सकता है कि कभी सीधे त्रिकोणमिति फलन लिख दे तो मान नहीं रखना, सीधे उसको सॉल्व करके कर लेना है, या फिर हमारे पास इस प्रकार का कोई अच्छा क्वेश्चन आ सकता है जो हमने कर लिया। अब इसके अगर आगे हम बात करें तो हमारे पास जो अवकलन आता है वो 5.2 हमारी खत्म हो जाती है। 5.3 में हम लोग क्या करते हैं, 5.3 में हमारे पास चर घातांकी के अवकलन दिए गए, सिंपल, बेहद सिंपल एक्सरसाइज दी गई है 5.3, बहुत आसान, सारे क्वेश्चन आराम से लग जाएंगे। श्रृंखला नियम लगना है, बाकी बस चर घातांकी फलनों का यूज क्या है कि उनके फार्मूले लगने हैं कि e की पावर x कहीं लिखा है या लघुगणकीय फलन है, या चर घातांकी बोलो या लघुगणकीय फलन बोलो, तो log x का अवकलन आपको पता है कि वन अपान एक्स होता है, e की पावर x का e की पावर x होता है, बाकी श्रृंखला नियम वैसे ही लगना है जैसे करना है। अब इस फलन को अगर हम लिखें, लिख ले, माना यहां से लिखते हैं dy by D x ही निकालना है, माना इसको y बराबर मैंने मान लिया log cos e की पावर x, सब श्रृंखला नियम में लिखा है, संयुक्त रूप में लिखा है फलन, सीधा श्रृंखला नियम लगाना है, कोई दिक्कत नहीं। dy by D x निकालते हैं सीधे, लिख देते हैं एक बार x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, सीधा x के सापेक्ष अवकलन करो। जब x के सापेक्ष अवकलन करोगे क्या हो जाएगा, dy by D x, log अंदर जो भी लिखा है x है तो log x one upon x cos e की power x, dy by d x, x की जगह जो लिखा था उसका अवकलन दोबारा करना पड़ेगा, cos e की पावर x कर देंगे, तो ये आ गया dy by d x one upon cos e की पावर x। अब cos x का अवकलन होता है माइनस का sin x, minus का sin x, x की जगह e की पावर x लिखा है तो वही रख देंगे। अभी x नहीं मिला है तो उसको दोबारा से करना पड़ेगा, जो x की जगह लिखा था, क्या लिखा था, e की पावर x, दोबारा कर दो, ठीक, cos x का माइनस sin x हो गया, क्या बन गया लिख देते हैं इधर dy by D x बराबर माइनस का sin e की power x upon cos e की पावर x, ठीक, और यहां से हो गया e की पावर x का अवकलन क्या हो जाएगा, वही e की पावर x, और x का अवकलन वन हो जाएगा। तो dy by D x यहां से निकल कर आ गया, cos e की sin e की पावर x लिखा है अपॉन cos e की पावर x लिखा है, sin अपॉन cos 10 होता है तो सीधे 10 लिख लेते हैं, माइनस टेन e की पावर x इंटू e की पावर x, यही आंसर है। बेहद आसान क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन ऐसे दिए गए, पूरी एक्सरसाइज एक ही बार में आप लोग लगा डालोगे, कोई दिक्कत नहीं। सात आठ नौ दस क्वेश्चन है 5.3 में, सब में यही करना है, कहीं लॉग लिखा होगा, कहीं e की पावर x लिखा होगा, कहीं दोनों में कंबाइन लिखा होगा, कहीं ऐसा कुछ होगा कि e की पावर x की पावर दो, ऐसा कुछ लिखा है, हो जाएगा। अब जैसे इसका अवकलन करना है, मान लो dy by D x, तो कैसे करेंगे सर, e की पावर x जो लिखा e की पावर x का वही होता है, फिर दोबारा किसका करोगे, जो x की जगह लिखा है, x की जगह क्या लिखा है x स्क्वायर, इसका कर देंगे तो e की पावर x, x स्क्वायर का कर देंगे तो टू एक्स, और फिर x का वन हो जाएगा, बस यही इसका आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो ऐसे ही क्वेश्चन सारे दिए गए, आराम से कर सकते हो, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपको टफ लगे, सारे क्वेश्चन आराम से कर लोगे जो हमारे पास 5.3 में दिए गए हैं, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं, सिर्फ फार्मूला में पता हो, श्रृंखला नियम हम पहले पढ़ चुके, लग यहाँ श्रृंखला नियम रहा, जरूरत भी नहीं थी कराने की, लेकिन हमने कहा करा देते, 5.3 बीच में छूट रही थी। तो 5.3 में सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन दिए गए। 5.4 में लॉग के यूज पर क्वेश्चन दिए गए, फलन की घात फलन पर क्वेश्चन दिए गए हैं कि लॉग के उपयोग का, लॉग का कैसा उपयोग लेना है, कैसे हम उसको लॉग का उपयोग करके क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर सकें। जैसे बढ़िया क्वेश्चन एक मैंने लिया, ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा अच्छा लेवल का क्वेश्चन है, आंसर थोड़ा लेंदी आता है। समझते हैं इस क्वेश्चन को क्या करना है। अगर सर हम इस क्वेश्चन को डायरेक्ट हम अवकलन करना स्टार्ट कर दें तो क्या नहीं हो जाएगा? हो जाएगा, आराम से हो जाएगा, लेकिन कल हो सकता हो पाए, आज हो ही ना पाए, क्योंकि dy by D x करेंगे, रूट लगा, इसकी पावर पहले वन बाई टू हो जाएगी, पहले x इसको माने x की पावर n वाला फार्मूला लगाएं, फिर ये बनेगा, फिर अंदर इसको, फिर यहाँ पर भाग नियम लगाएं कि फलन, फिर ये ऊपर अंश बटे आर में लगाए, तो अंश बटे आर में फिर भाग नियम लगेगा, फिर जो आएगा इनमें फिर गुणा नियम लगेगा। तो ऐसे क्वेश्चन जो होगा वो आज नहीं कल ही आंसर आ पाएगा। तो इसमें लॉग को हमें बेसिकली उपयोग करना है। लॉग की तीन चीजें हमें याद रखनी है, क्या क्या याद रखनी है मैं लिख देता हूं साइड में यहाँ पे। लॉग की तीन प्रॉपर्टी जो हमें बहुत ज्यादा यहाँ पर यूज करनी है। पहली प्रॉपर्टी कि लॉग m इंटू एन जो होता है वो बराबर होता है, बेसिक बेसिक सी है लेकिन हमें आनी है, आती भी होगी। लॉग m इंटू एन होता है log m plus log n, ठीक, नेचुरल बेस में चलता है सब, आराम से, कोई दिक्कत नहीं। लॉग m अपॉन एन जो होता है वो log m minus log n के बराबर होता है, ठीक, m गुणे n, log m plus log n, log m upon n, log m minus log n। तीसरी होती है लॉग m की पावर n, तो ये n जो पावर में होता है वो आगे आ जाता है, n log m। बस यही तीन प्रॉपर्टी हमें याद रखनी, क्वेश्चन ये आराम से सॉल्व हो जाएगा। करते हैं, स्टार्ट करते हैं, देखो लिखते हैं इस क्वेश्चन को, लिखते हैं इसको, मान लेते हैं, माना y बराबर सीधे फलन मानते हैं, सीधा dy by D x निकालेंगे। माना y बराबर, इसको हम सीधा अंडर रूट में लिख ले रहे हैं, x minus one x minus two upon x minus three, लिखना बड़ा है इसमें, बाकी क्वेश्चन का आंसर बहुत आसान है। x minus five power root लगा है, पावर वन बाई टू लिख ली। क्वेश्चन बहुत आसान है, बेहद आसान है, बस लॉग की ये प्रॉपर्टी लगाई नहीं, क्वेश्चन तुरंत सॉल्व हो जाएगा। देखना, रूट था, रूट की पावर की वजह से हमने वन बाई टू लिख लिया। अब क्या करते हैं, दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं, दोनों तरफ लॉग लिख नहीं रहे, सीधे लॉग ले रहे हैं। तो ये लिख दिया लॉग y बराबर Log x minus one x minus two upon x minus three x minus four और x minus five की पावर वन बाई टू। अभी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी कि log m की पावर अगर n है तो ये पावर आगे आ जाती है, पावर नीचे ले लो, log y बराबर वन बाई टू log, अभी सिर्फ log का यूज कर रहा है, अभी अवकलन करना स्टार्ट नहीं किया, सिर्फ log की प्रॉपर्टी अभी चल रही है। X minus one x minus two x minus three x minus four x minus five, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करना है, ये हो गई वन अपॉन टू तो कांस्टेंट पार्ट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। Log m upon n, तो log m minus log n, m upon n वाला लगा देंगे प्रॉपर्टी, तो log m minus n हो जाएगा। लिखते हैं log y बराबर one upon two log m upon n लगा रहे हैं, सीधा ब्रैकेट लगा लेते हैं एक बड़ा सा, log m क्या है हमारे पास x minus one और x minus two और minus log n, log n हमारे पास क्या हो जाएगा x minus three x minus four और x minus five. चलो अंश बटे हर से केवल अंश अंश में आ गया, कुछ तो आसान हुआ। फिर से एक प्रॉपर्टी, तीनों प्रॉपर्टी एक ही क्वेश्चन में लग रही है, देख लो कितना अद्भुत क्वेश्चन है कि log m upon n वाली प्रॉपर्टी m, m की पावर n वाली यहाँ पे लग गई तो ये यहाँ पे आ गया, फिर log m upon n वाली यहाँ पर लग गई, अब log m into n, log m into n में सब लिखा है, मल्टीप्लाई में जितने भी लिखे सब जोड़ में हो जाएंगे, कोई जरूरी नहीं दो ही हो, तीन हो तो तीन सब अलग अलग हो जाएंगे, जोड़ में हो जाएंगे सारे, तीनों प्रॉपर्टी एक ही क्वेश्चन में लग रही है। अब ये हो गया हमारे पास log y बराबर one by two log x minus one log x minus two, plus लगा लो भाई बीच में, plus log x minus two minus, minus लगाए तो ब्रैकेट लगा लेते हैं ताकि माइनस का अंदर गुणा भी होगा, log x minus three plus log x minus four, एक नीचे लिख लेते हैं plus log x minus five. बेहद आसान हो गया क्वेश्चन, कुछ नहीं किया, यहाँ पे log m into n लगा दिया, log m plus log n, minus लगा लगा रहने दिया, log m log n log z मान लो, कुछ भी मान लो, वो अपना प्लस में एक आगे और आगे, ठीक, सब ऐड हो गए। अब बस अवकलन कर देना, कुछ नहीं, अब आसान हो गया अवकलन। माइनस के अंदर पहले गुणा कर लेते हैं फिर अवकलन कर देते हैं, यही करेंगे क्या, दूसरी पेज पे कर देते हैं ताकि आसान रहे। माइनस का अंदर गुणा करना, सीधे फलन लिख ले रहे हैं यहाँ पर, log y बराबर, सेकेंड पेन यूज करते हैं, log y बराबर वन अपॉन टू ब्रैकेट में हमारे पास है log x minus one plus log x minus two, minus है ना इसके बाद minus, minus log x minus three minus log x minus four minus log x minus five. ये बन गया हमारे पास इस प्रकार से। पूरा मैंने खोल दिया, ब्रैकेट खोल दिया, माइनस के चिन्ह के साथ पूरा खोल दिया, माइनस का अंदर गुणा हो गया तो ये प्लस माइनस हो गया, ये माइनस हो गया। अब अवकलन कर दो x के सापेक्ष। अभी देख लो लॉग की ही पूरी प्रॉपर्टी लग के इतना मैंने सॉल्व कर लिया। अब क्वेश्चन बेहद आसान हो गया, बस यहां से x के सापेक्ष अवकलन कर दो, बस x के सापेक्ष करते रहो साथ साथ। अवकलन करने पर, अवकलन करने पर जैसे ही x के सापेक्ष अवकलन करोगे log y का तो क्या हो जाएगा वन अपॉन वाई, और y का दोबारा करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर x नहीं है y है, तो y का दोबारा कर दो dy by d x one upon two. इसका अवकलन डायरेक्टली लिख दें क्या, log x का सीधे कर रहे हैं, लगा दें पहले अवकलन लगा देते हैं भाई, लिख-, लिखने की जरूरत वैसे है नहीं, सीधे अवकलन कर रहे हैं यार। dy by D x सीधे log x का कर रहे हैं इसका अवकलन। log x का क्या होगा one upon x minus one, x minus one का करोगे तो x का वन हो जाएगा, माइनस वन का जीरो हो जाएगा, तो लिखना की कोई जरूरत नहीं। ऐसे ही log x minus two का करोगे तो x minus two आ जाएगा, log x की वन अपॉन x, तो x की जगह x minus two, x minus two आ गया। अब x minus two का करोगे तो x का वन हो जाएगा, टू का जीरो हो जाएगा, माइनस log ऐसे ही करेंगे log x minus three का one upon x minus three, फिर minus one upon x minus four, फिर करेंगे one upon x minus five. बस यही आंसर है। बस y को इस साइड भेज दो, आंसर आ जाएगा। dy बराबर dx, ये आ गया x बटे ए y बटे y को इस साइड भेज रहे हैं, y बटे दो one upon x minus one plus one upon x minus two minus one upon x minus three minus one upon x minus four minus one upon x minus five. ये आ गया। Y की वैल्यू रख दो भाई, कहाँ y माना था, ये माना था, सब x के पदों में चाहिए ना, तो y की जो वैल्यू मानी थी वो उठा के वहां पर रख दो बस। dy by D x बराबर अंडर रूट के अंदर अंडर रूट लगा के लिख देते हैं जैसे सब पहले जैसा दिखे, x minus one x minus two x minus three x minus four x minus five, ठीक, ये हो गया। वन अपॉन टू लिख लेते हैं, वन अपॉन टू आगे लिख दें, यहीं पे लिख दो इधर ही, वन अपॉन टू ब्रैकेट में हो गया वन अपॉन, आंसर बड़ा लंबा है, क्वेश्चन बहुत आसान है लेकिन लिखना बहुत है, बस लिखने की परीक्षा है, आप कहीं लिखते टाइम गलत ना करें बस, बाकी तो क्वेश्चन बहुत आसान है, ये आप लोगों ने देख लिया है, सिर्फ लेंदी है लेकिन क्वेश्चन बहुत आसान है। बस आंसर आ गया भाई, काफी भारी भरकम आंसर आया है, कोई दिक्कत नहीं, जो आया है वो आया है, जो आया है वो आया है, आंसर आ गया।
देख लो एक बार भाई, समझ लो, कोई दिक्कत हो कोई समस्या हो तो बताओ। वैसे कोई समस्या होनी नहीं चाहिए, अगर है तो मैं रिपीट कर दे रहा हूँ फिर से एक बार कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में बस लॉग का उपयोग करना है। अगर हम सर डायरेक्टली करते आंसर नहीं आता, आ जाता, तो वही बात कि मैंने कहा कि आज नहीं कल आता, तो कल नहीं आज ही लाना है क्वेश्चन में आंसर, क्योंकि हमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस करने हैं। तो पावर वन बाई टू हो जाएगी तो हमें पता है, लेकिन ये लॉग की बस तीन प्रॉपर्टी हमें याद रखनी, कहीं लिख लो इसको, याद रखना, एकदम दिमाग में रखो बस ये तीन प्रॉपर्टी कि लॉग एम इंटू एम है तो log m plus log n हो जाएगा, एम अपॉन एन है तो log m minus log n हो जाएगा, और लॉग एम की पावर एन है तो पावर एन आगे आ जाएगी बस। तो इसी पाप तीनों तीनों चीजों की हो गई, एम एम की पावर एन, एन आगे आ गया ये, ठीक, ये एम अपॉन एन लॉग लेने के बाद आगे आ गया, फिर m upon n, m minus n, फिर ये गुणा में जो थे वो प्लस में आ गए सारे। ये माइनस का थोड़ा ध्यान रखना कि ये माइनस अंदर गुणा होगा बस, उसके बाद अवकलन कर दो। ये पता ही है log x minus one, log x का अवकलन होता है वन अपॉन एक्स, वही कर दिया, और x का दोबारा करोगे x minus वन का तो अवकलन वन होगा, क्योंकि x का वन माइनस वन का जीरो। ऐसे ही x minus two के साथ होगा, x minus three के साथ, x minus four के साथ, x minus five के साथ, वही आ जाएगा। वन अपॉन टू है, y को उस साइड भेज के y की वैल्यू रख दो, आंसर आ गया। क्लियर? बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे जितने भी मैं क्वेश्चन कराऊँगा अवकलन के इंपॉर्टेंट ही कराऊँगा, कोई वैसा क्वेश्चन नहीं कराऊँगा कोई लंजू पंजू की सब कोई फर्जी क्वेश्चन करा के बस वन शॉट हो गया, नहीं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, जो आप बोलते हो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दीजिए, वो सारे समझो वन शॉट में ही है कि जैसे सारी प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन करते हैं। अब आ गए हमारे पास अगले टाइप का अवकलन, जब फलन की घात फलन दी गई हो। जैसे कि यहां पर दिख रहा है तुम्हें, थोड़ी सी बातें समझ लेते हैं कि यहां पर x की घात sin x लिखा है, मतलब यहां भी एक फलन है, यहां भी एक फलन है। sin x की घात cos x लिखा है, मतलब यहां पर एक फलन है, यहां पर भी एक फलन है। हमारे पास कौन कौन से फार्मूले हैं सर? X की पावर n का हमारे पास फार्मूला है, अगर इसका x के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो n x की घात n minus one हो जाता है। सर हमारे पास a की पावर x का फार्मूला है, वो होता है a की पावर x log a। लेकिन एक बात बताओ, यहां पर अगर देखो x तो फलन है, कोई दिक्कत नहीं, चर है, n लेकिन हमारे पास कैसी संख्या होती है, एक कांस्टेंट मान होता है, एक अदिश मान होता है, एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। जबकि यहाँ पर x की पावर sin x है, ये एक अदिश मान नहीं है, ये एक हमारे पास कैसा मान है, एक फलन है हमारे पास, एक चर राशि के रूप में एक फलन दिया गया। तो यहाँ पर जब ये वाला फार्मूला तो लग नहीं सकता कि x की पावर sin x का सर अवकलन करना है, तो हम ऐसा करते हैं sin x नीचे लिख दें और x की power sin x minus one लिख दें। ये तो करना नहीं है, गलत है ये, क्योंकि फलन की घात फलन है, ऐसा कोई फार्मूला यहाँ पर उपयोग में नहीं आएगा, ना कि a की पावर x का आएगा, क्योंकि a यहाँ पर कांस्टेंट होता है, ये भी कांस्टेंट वाला होता है तो ये पार्ट नहीं लगेगा। यहाँ पर दोनों चर है, मतलब दोनों फलन है, ये फलन ये फलन।
यहाँ पर केवल x फलन है, ये तो फलन है भी नहीं, ये कांस्टेंट पार्ट है, तो ये दोनों फार्मूले काम में नहीं आने वाले हैं। मतलब फार्मूलों का यहाँ पर कोई रोल नहीं है अभी फिलहाल में। फार्मूलों का रोल कब आएगा, जब आगे बात होगी। तो पहले इसको क्या करना होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के, इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने का, जब फलन की घात फलन दिए गए, यहाँ पर भी हमें लॉग की ही मदद लेनी पड़ेगी, लॉग भैया का ही साथ में लेना पड़ेगा, क्योंकि लॉग को कोई चीज पावर में लिखी है उसको नीचे लाने के लिए लॉग ही हमारे पास खिलाड़ी है। देखा हमने कि जो हमारे पास पीछे हमने ये देखा ये वाली प्रॉपर्टी कि लॉग एम अपॉन एन, जो एम की पावर एन होती है वो एन नीचे जो आता है वो लॉग की वजह से आ पाता है, तो लॉग ही लेना पड़ेगा तभी ये पावर नीचे आएगी। तो स्टार्ट करते हैं और एक थोड़ी सी एक इसमें और फिक्स पैटर्न है, एक चीज और समझते हैं फिर बाद में समझते हैं, पहले इसको लिखते हैं। मान लो मैंने इसको लिखा, माना y बराबर x की power sine x plus sine x की पावर cos x, ठीक। यहां पर एक काम और करना पड़ेगा, हमें इसको क्या करना पड़ेगा, इस फलन को अलग से u मान लेते हैं, इस फलन को अलग से हम v मान लेते हैं। X की पावर sin x को हमने u मान लिया, u बराबर क्या है, x की पावर sin x, ठीक, और v बराबर क्या है हमारे पास, sin x की पावर cos x। क्यों ऐसा किया अभी समझ में आ जाएगा। इसको समीकरण एक दे देते हैं, इसका अवकलन अलग कर लेंगे, इसका अवकलन अलग कर लेंगे, इसको du upon D x कर लेंगे, इसको dv upon dx कर लेंगे, क्योंकि इसका अवकलन अगर करते हैं, देखो यहाँ पे समझ लो थोड़ा सा, इस बात को समझ लो, अगर हमें dy by D x निकालना है, हमें तो अवकलन ही करना है, मतलब dy by D x निकालना है, तो इसका x के सापेक्ष करेंगे तो du upon D x आएगा, इसका x के सापेक्ष करेंगे तो dv upon dx आएगा। तो du upon dx अलग निकाल लेंगे, dv upon dx अलग निकाल लेंगे और फिर इस, इस वाले समीकरण में रख देंगे, इसको समीकरण एक दे देते हैं, फिर इस समीकरण एक में रख देंगे तो हमारे पास dy by D x आ जाएगा। तो यहां से हमने u बराबर क्या किया, u बराबर हो जाएगा x की पावर sin x और v बराबर क्या हो जाएगा, sin x की पावर cos x। ये हमने अलग अलग इसको u v मान लिया, कुछ भी मान सकते हो, u v नहीं p q मान लो, y one y to मान लो, कुछ भी मान लो, जो आपको समझ में आए वो मान लो, बस प्रोसेस यही रहेगा। हमने क्या किया कि ये हमें एक फलन दिया गया था, इसका अवकलन करना था, फार्मूला लगना नहीं था, लॉग लेना ही पड़ेगा, लेकिन लॉग हम डायरेक्टली नहीं ले सकते। एक चीज तो ये समझो, लॉग डायरेक्टली कैसे नहीं ले सकते, कोई अगर किसी के दिमाग में ये आ रहा हो कि जैसे ये हमने लिख दिया, ये लाइन लिखी है y बराबर, मैं एक बार समझ लेते हैं, छोटी छोटी चीजें कंफ्यूजन हो जाता है, sine x plus sine x की पावर कॉस एक्स। किसी के दिमाग में ये आ रहा हो कि सर हम डायरेक्टली लॉग ले लेते हैं, यहाँ पे लॉग y ले लिया बराबर लॉग x की पावर ये हो गया sine x plus sine x की पावर कॉस एक्स, ये ले लिया मान लो। तो क्या यहां पर हम इसको ये लिख सकते हैं लॉग x की पावर साइन एक्स? कोई बताएगा ये सही लिखा है या गलत लिखा है? लॉग साइन एक्स की पावर कॉस एक्स, फिर हम साइन एक्स को इधर ले लेंगे, कॉस एक्स को इधर लेंगे, तो ये हमारे पास लॉग से ही सब सॉल्व हो जाएगा। नहीं कर सकते। लॉग ये प्रॉपर्टी तब लगती जब ये m इंटू एन हो, m इंटू एन में ये दोनों अलग अलग करता है। यहां पर देखो ये प्लस लगा है बीच में, इसके साथ ये नहीं कि इसके साथ लॉग अलग कर लो, इसके साथ लॉग अलग कर लो, ये चीज गलत है। ऐसा ना करने लगना कि डायरेक्ट लॉग लो सॉल्व करने लगो, हमें इसको अलग अलग मानना ही पड़ेगा। इसमें लॉग अलग ले सकते हैं, इसमें लॉग अलग ले सकते हैं, क्योंकि ये सीधे हमें दिख रहा है कि एक ही फलन है, कोई जोड़, जोड़ या माइनस में कुछ है ही नहीं, गुणा में होता तो कोई दिक्कत ही नहीं थी। तो इसलिए हमें u और v अलग अलग मानना पड़ रहा है। U और v मानने के पीछे का कॉन्सेप्ट यही है कि हम डायरेक्ट अगर लॉग लेंगे तो ये प्रॉपर्टी लगेगी नहीं, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि यहां पर प्रॉपर्टी तब लगती जब ये प्लस ना होकर ये गुणा में होता, क्योंकि लॉग m इंटू एन जो होता है वो log m plus log n होता है। ये लॉग की प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी ही नहीं है तो कैसे लगा सकते हैं। तो ये चीज दिमाग में रखना कि डायरेक्टली लॉग नहीं ले लेना। यहां पर पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हमें सर इसको अलग फलन मानना पड़ेगा, इसको अलग फलन मानना पड़ेगा, फिर इसका अवकलन अलग x के सापेक्ष, इसका अलग, इस समीकरण में रख देंगे तो dy by D x आ जाएगा, दोनों को जोड़ के लिख देंगे dy by D x आ जाएगा। तो u हमने अलग मान लिया, v अलग। U v की जगह आप पी क्यू मान सकते हो, जो भी आपके दिमाग में हो वो आराम से मान सकते हैं। अब चलते हैं आगे, पहला वाला उठाते, इसको समीकरण तीन दे देते हैं, ये समीकरण दो दे देते हैं, तीन क्या, ये समीकरण दो, ये समीकरण तीन। अब समीकरण दो उठा रहे हैं सीधे, दो से ले रहे हैं। अब आसान है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं, बस प्रोसेस थोड़ा है। U बराबर x की पावर साइन x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ऐसे ही विधिवत लिखेंगे, एग्जाम में जब आएगा तो पूरा प्रॉपर स्टेप में लिखेंगे, क्योंकि लॉन्ग का क्वेश्चन है ये। x के सापेक्ष अवकलन करने पर कर दो x के सापेक्ष अवकलन, du upon dx बराबर dy by D x, x की पावर, पहले लॉग तो ले लो, पहले लॉग तो ले लो, पावर तो नीचे ले आओ, पहले अवकलन कैसे करने लगे, अब लॉग तो ले लो भाई, लॉग ले लेते हैं पहले। लॉग लेने पर लॉग लेंगे तो लॉग u हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग x की पावर साइन x, ये हो गया लॉग u, इसको ऐसे रहने दो, साइन x को नीचे ले आओ, अब तो लग जाएगी प्रॉपर्टी, साइन x नीचे आ गया, ये हो गया लॉग x, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब x के सापेक्ष सीधा अवकलन करते हैं, यहां पर गुणा नियम लग जाएगा, साइन x और लॉग x है, अलग अलग दो फलन है, लग जाएगा। तो यहां पर अब लिखते हैं x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर कर दो अवकलन भाई, लॉग u का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष तो d by by d x log u equal to d y by d x sine x log x, ठीक। लॉग यू का अवकलन क्या हो जाएगा, वन अपॉन यू, और यू का दोबारा कर देंगे तो do u upon d x आ जाएगा, ठीक, क्योंकि यू का एक्स के सापेक्ष अवकलन करना ही पड़ेगा। ये गुणा नियम से होगा, एक को छोड़ा एक का किया, पहले को छोड़ा मान लो लॉग एक्स का किया तो वन अपॉन एक्स हो जाएगा प्लस, ठीक, फिर इसके बाद हमने मान लो लॉग एक्स को छोड़ा, डायरेक्टली लिख रहे हैं कोई दिक्कत तो नहीं, साइन एक्स को छोड़ा लॉग एक्स का अवकलन किया one upon x plus log x को छोड़ा साइन एक्स का अवकलन किया कॉस एक्स, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा d u upon d x equal to u को उस साइड भेज देते हैं, u sine x upon x plus log x और कॉस एक्स। ये आ गया हमारे पास अवकलन। यू की वैल्यू हमें उठा के रखनी पड़ेगी, तो यू की वैल्यू और उठा के रख दो, यहीं पे नीचे लिखे दे रहे हैं अभी d u upon d x. U की वैल्यू क्या है, एक्स की पावर साइन एक्स रख दो, एक्स की पावर साइन एक्स, ब्रैकेट में जो ये लिखा है इसको फिर से लिख दो, sine x upon x plus log x और कॉस एक्स। ये हमारे पास आ गया d u upon d x by d u upon d x है, d y upon d x नहीं, अभी तो dy d x में अपॉन में टाइम है। ऐसे ही d v upon d x निकालेंगे, ये प्रोसेस करने के बाद ऐसे d u upon d x निकाल लो, सेम इसी पैटर्न से d v upon d x निकाल लेंगे। वी हमारे पास वलन दिया गया है, ले लेते हैं वी बराबर साइन एक्स की पावर कॉस एक्स है, साइन एक्स की पावर कॉस एक्स। अब निकाल लेते हैं d v upon d x. उससे पहले भाई लॉग अपनी तो ले लो, लॉग ले लेते हैं, लॉग we बराबर <coughs> लॉग साइन एक्स की पावर कॉस एक्स, ठीक, ये हो गया लॉग we, cos x नीचे आ गया, ये हो गया लॉग साइन एक्स। फिर से हमें यूवी रूल लगाना पड़ेगा, मतलब गुणा वाला रूल लगाना पड़ेगा। अब एक्स के सापेक्ष अवकलन करते हैं, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर करते रहो, लॉग वी का क्या हो जाएगा, one upon v d v upon d x, x v का दोबारा कर देंगे, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पे हो जाएगा, लिख देते हैं इस बार डी बाई <coughs> लिख ही दो पहले पूरा, d y by d x log v equal to d y by d x cos x log sin x। D y by d x log v हमारे वन अपॉन we हो जाएगा, फिर हमारे पास हो जाएगा d v upon d x equal to, गुणा रूल लगा रहे हैं, कॉस एक्स को छोड़ा लॉग साइन एक्स का अवकलन किया, लॉग साइन एक्स का करेंगे तो वन अपान पहले तो हो जाएगा लॉग साइन एक्स से वन अपान एक्स, श्रृंखला नियम लग रहा है इसमें, लॉग साइन एक्स में श्रृंखला नियम लग रहा है, log x one upon x. फिर हमारे पास साइन एक्स का कर देंगे दोबारा, तो लिख देते हैं एक स्टेप क्या करना है, d y by d x sine x का हम दोबारा करेंगे, ठीक, प्लस लगाओ, इस बार लॉग साइन एक्स को छोड़ा, लॉग साइन एक्स को छोड़ा, कॉस एक्स का अवकलन किया माइनस का साइन एक्स, कॉस एक्स का अवकलन कर दिया माइनस का साइन एक्स, ठीक है। आगे आ जाओ, one upon v d v upon d x equal to, ठीक, कॉस अपान साइन ये हो जाएगा कॉट, लिख दें इसको कॉट, कोई दिक्कत नहीं, पहले कर ही लेते हैं, ऐसे रहने दो पहले। साइन एक्स का फिर से कॉस एक्स हो जाएगा, नीचे हमारे पास हो जाएगा साइन एक्स प्लस, प्लस का इसको माइनस ले लेते हैं बाहर सीधे, ये तो कोई दिक्कत नहीं, इसका तो हो ही गया, तो माइनस साइन एक्स और फिर हमारे पास है लॉग साइन एक्स। चलो जो आ रहा है वो आ रहा है, क्या करना है, ऐसा कुछ बन गया, ऊपर कॉस स्क्वायर एक्स बनेगा, नीचे साइन एक्स है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। वी को इस साइड और ले लेते हैं, आंसर बड़ा लंबा आएगा भाई, वी को इस साइड ले लो, तो d v upon d x equal to v, पूरा लिखना ही पड़ेगा, cos square x upon sine x minus sine x log sine x, sine x log sine x, ठीक, ये आ गया। V की वैल्यू रख दो, dv upon d x equal to v की वैल्यू क्या है, ये sine x upon sine x की पावर कॉस एक्स, ये फिर से लिख दो, cos square x upon sine x minus sine x और लॉग साइन एक्स, ठीक, हो गया यहां तक। अब सारी चीजें आ गई, एक हमारे पास du upon D x आ गया, dv upon D x आ गया, समीकरण एक में उठा के रख दो, ये है समीकरण एक, रखते हैं समीकरण एक से लिखते हैं यहाँ पर, समीकरण एक से आगे तो जगह होगी नहीं, यहीं पे लिखना पड़ेगा, लेकिन लंबा हो जाएगा आंसर, दो लाइन में चला जाएगा, एक लाइन में नहीं आ पाएगा। लिखते हैं dy upon d x equal to, पहले लिख देते हैं du upon d x की वैल्यू क्या है, x की पावर साइन एक्स, x की पावर साइन एक्स, ब्रैकेट में आ जाओ, sine x upon x, sine x upon x plus log x cos x, log x cos x, log x cos x, ठीक, प्लस का चिन्ह लगा लो, पूरा एक लाइन में होगा, वो जगह थोड़ा कम है इस वजह से। फिर साइन एक्स की पावर कॉस एक्स, इधर से ही लिखते हैं, प्लस साइन एक्स की पावर कॉस एक्स, ये dv upon d x रख रहे हैं, क्या है ये cos square x upon sine x. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहें तो कर सकते हैं कि कॉस अपान साइन कॉट कर लिया, फिर कॉट एक्स कॉस एक्स लिख लिया, फिर लेकिन आगे कुछ कॉमन मिलेगा नहीं, ऐसे ही छोड़ देंगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। Sine x log sine x, ठीक, ये हमारे पास आंसर आ गया, कुछ लंबा चौड़ा सा आंसर आ गया। ये ये बीच में प्लस लगा है, पूरा लिखा है देखो, dy by d x equal to d u upon d x plus d v upon d x, d u upon d x यहाँ से निकल गया, ये यहाँ पे रखा और d v upon d x की वैल्यू रख दी, आराम से आपके पास आंसर आ जाएगा। स्टेप बाय स्टेप चलो, क्वेश्चन टफ नहीं है, क्वेश्चन आसान है, बस हम लोगों को स्टेप बाय स्टेप चलना है, एक एक क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाए, कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसा कुछ भी नहीं है कि क्वेश्चन में आपको कुछ भी टफ लग रहा हो, सिर्फ लॉग की थोड़ी सी प्रॉपर्टी लग रही है, हमें कुछ प्रॉपर पैटर्न है, इस टाइप का कोई क्वेश्चन रखेगा ऐसे ही स्टार्ट करना, पैटर्न फिक्स है, यही रहेगा कि यहाँ पर x की पावर साइन एक्स ऐसे लिखा है, यहाँ पे मान लो x की पावर y लिखा है, फिर y की पावर x लिखा है, इस प्रकार का भी क्वेश्चन बनता है कि x की पावर y, y की पावर x, वो तो और आसान हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या करोगे, सीधा हम यहाँ से भी उसको u v मानेंगे और वैसे ही अवकलन करेंगे और आसानी से ऐसे ही चलते जाएँगे कि पहले d u upon d v निकाले, डी यू, यहाँ पर you we की जगह तुम कुछ भी मान सकते हो, पी क्यू, तो यहाँ पे d p upon d x बनेगा, यहाँ क्यू मानोगे d q upon d x बनेगा, काम वही करना है, आखिरी में तो वहीं जाके समीकरण एक में रखनी है सारी वैल्यू। फिर यहाँ पे समीकरण एक ऐसे बना ली, यहाँ से एक बना ली समीकरण d v upon d x, दोनों की वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। जितना सिंप्लीफाई हो सकता है उतना कर लो, बाकी आंसर थोड़ा लंबा ही आएगा, ठीक है। ये हो गया हमारे पास फलन की घात फलन पर आधारित क्वेश्चन, नौ नंबर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। 5.4 शायद चल रही है हम लोग की, 5.4 या 5 में है कोई एक, 5.4 में ही दिए गए, 5.3 में वो दिए गए, हम्म, 5.4 में ही दिए गए। फिर उसके बाद एक और इस पे क्वेश्चन अच्छा करते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं इस प्रकार का। इसमें तो देखो कुछ जोड़ घटाने में नहीं, डायरेक्ट लॉग ले लोगे काम चल जाएगा, इसमें यू भी कुछ नहीं मानना है, क्योंकि दिख रहा है कि यहाँ पर लॉग ले लेंगे अलग काम चल जाएगा, यहाँ पे लॉग ले लेंगे अलग अलग दो फलन लिखे, दोनों तरफ लॉग लेना है, सॉल्व हो जाएगा। बस यहाँ पर y है तो dy upon D x बनेगा, उनको इकट्ठा करके आंसर निकाल लेंगे। चलते हैं, देखो कैसे करना है इसको समझते हैं। जैसे ये फलन हमारे पास दिया गया, क्या दिया गया है, cos x की पावर y बराबर cos y की पावर x। दोनों तरफ सीधे लॉग ले लेते हैं, log cos x की पावर y बराबर log cos y की पावर x। सीधे हमने क्या किया, दोनों तरफ log ले लिया। log लेके क्या हुआ, y नीचे आ जाएगा, तो y log cos x, ये तो आसान और है, x नीचे आ जाएगा, x log cos y, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, सीधे अवकलन ही करना है, कुछ नहीं करना है, सीधे डायरेक्ट अवकलन स्टार्ट कर दो, दोनों तरफ x के सापेक्ष अवकलन कर दो, dy by D x जहां बनेगा इकट्ठा करके भेज देंगे सब। सीधा लिखते हैं x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन स्टार्ट कर दो भाई, लिख दें क्या एक बार, d y by d x y log cos x equal to dy by dx x log cos y, कुछ इस प्रकार का सिनेरियो हमारा हो गया। ठीक, आराम से हमने x के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन कर लिया। अब अवकलन करेंगे तो यहां पर ये फलन अलग है, ये फलन अलग है, ये फलन अलग है, ये अलग है, ये फलन अलग है, ये वाला केवल अलग है, एक्स वाला, ये वाला अलग है, ये पूरा अलग है। गुणा नियम लगाना पड़ेगा और कोई आज काम है नहीं, थोड़ा लंबा होगा, चलो लगाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। स्टार्ट करते हैं, यहीं से करते हैं, यहीं धीरे लिखते हैं। मान लो, ठीक है, y को छोड़ा, log cos x का अवकलन किया, एक स्टेप लिख लेते हैं, d by by d x log cos x, ठीक, प्लस log cos x को छोड़ा, log cos x को छोड़ा, y का अवकलन किया, y का अवकलन करेंगे तो dy by D x आ जाएगा। ठीक, ये हो गया इस साइड का काम खत्म। अब उस साइड चलते हैं। ठीक, यहां तक तो बात हो गई। Equal to x log x y, log cos y का करना है, x को छोड़ा, log cos y का कर रहे हैं, log cos y, ठीक। अब क्या करना है, इसको छोड़ा प्लस, बड़ा यार उस साइड चला जाएगा, ये भी लाइन खत्म होगी, इस साइड लिखें सीधे यार, नहीं तो इधर चला जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा यार। पहले इस लाइन में लिखते हैं, नहीं तो मजा नहीं आएगा, समझ नहीं आएगा, फिर गड़बड़ हो जाएगा। इस तरफ से ही लिखते हैं सीधा, ठीक, सीधे इधर लिखते हैं, हम अवकलन कर रहे हैं। Y को छोड़ा भाई, ठीक, d y by d x log क्या है, cos x, cos x, ठीक, प्लस log cos x को छोड़ा, y का अवकलन कर देते हैं dy by D x. <laughs> ये हो गया पहला, इस लेफ्ट हैंड साइड वाला जो इक्वल के इस साइड वाला था उसका अवकलन खत्म। अब इक्वल के उस साइड चलते हैं, x का छोड़ा dy by D x, इसका अवकलन कर रहे हैं log cos y, ठीक। अब log cos y को छोड़ा प्लस log cos y को छोड़ा, x का अवकलन किया तो x का अवकलन सीधा वन हो जाएगा, d, d x के सापेक्ष x का अवकलन सीधा वन हो जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक। तो इसको सीधा ऊपर ही लिख लेते हैं log cos y, log cos y, ये आ गया। करते हैं भाई इसका अवकलन जो छूट रहा है ये सब जो बीच बीच में वो कर लेते हैं। यहां से log cos x का अवकलन करेंगे तो वन अपॉन cos x पहले, और cos x का करेंगे तो माइनस का sin x, इसका काम खत्म, प्लस log cos x को छोड़ दो, लॉग कॉस एक्स को छोड़ दिया, dy by D x ऐसे ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, उसको कुछ करना नहीं है, कॉमन लेना ही पड़ेगा आगे। यहाँ पे आओ, एक्स तो ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे हो गया वन अपॉन कॉस वाई का हो गया, लॉग कॉस वाई का हो गया वन अपॉन कॉस वाई, ठीक, और कॉस वाई का जब दोबारा से करेंगे तो माइनस का साइन वाई, और साइन वाई जब आ जाएगा माइनस का साइन वाई, फिर हमें वाई का करना पड़ेगा, तो फिर से dy by D x. ये बात समझ में आ गई? देखो लॉग कॉस वाई का वन अपॉन कॉस वाई, फिर कॉस वाई का माइनस साइन वाई, फिर वाई का dy by D x, और प्लस का हमारे पास क्या बच गया जो लास्ट में लिखा है लॉग कॉस वाई। अब जो dy by D x वाले हैं उनको एक तरफ ले लो, बाकी को एक तरफ ले लो, क्वेश्चन आसान है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ये वाला पार्ट एक साइड ले लेंगे, ये इसको इस साइड ले लेते हैं क्योंकि ये यहाँ पर dy by D x है, इन दोनों से कॉमन ले लेंगे, इसको इस साइड भेज देंगे, कर लेते हैं। देखो इसको पहले लिख लो, log cos dy by d x, इसको इस साइड लाते हैं, ये माइनस का इधर आएगा प्लस का हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा x sine y upon cos y dy by d x, ठीक, इक्वल टू, ये इसी साइड है तो इसको इसी रहने देते हैं, लॉग कॉस वाई, इधर से ले जाती है माइनस का उधर जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो माइनस वाई माइनस का y sine x upon cos x, sine x upon cos x, बस आंसर आ गया है हम लोगों का। यहां से dy by d x common ले लो, dy by D x जैसे ही कॉमन लेंगे तो ये बचेगा लॉग, यहाँ पे क्या था भाई, कहाँ गया लॉग, ये वाला है ना, ये x है, लॉग कॉस एक्स, यहां से cos sine y cos y tan y हो जाएगा, तो एक्स टेन वाई लिख लो सीधा बराबर, यहां पर क्या है लॉग कॉस वाई, लिखना ज्यादा है बाकी क्वेश्चन आसान है, माइनस का y sine x upon cos x हो जाएगा टेन एक्स, ठीक। D y by d x की वैल्यू निकालनी थी, निकाल दो, उसको उस साइड भेज दो, क्या बचा log cos y minus y tan x, ये नीचे बटे में आ गया, बटे में log cos x plus x tan y, that's your answer. साथ में करते रहो तो अच्छा रहेगा। ये आ गया आपका आंसर। लंबा चल रहा है थोड़ा, लेकिन कुछ भी ऐसा नहीं है, देखने में थोड़ा सा है कि क्या क्या चल रहा है, लेकिन स्टेप बाय चलोगे क्वेश्चन का आंसर सेम आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्या किया मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन को। यहाँ पे डायरेक्टली सीधे लॉग लेना था, जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में मैं प्लस लगा था इसलिए अलग अलग फलन लेने पड़े और अलग अलग लॉग लेके फिर सॉल्व करना पड़ा।
लेकिन इस क्वेश्चन में यहाँ से डायरेक्टली हो सकता है, हमने इधर भी इधर भी दोनों तरफ लॉग लिया और अवकलन स्टार्ट कर दिया, फैला दिया जो फैल रहा है। तो ये हमने देख लिया था कि y है, यहाँ पर भी y है, मतलब dy by D x भी अलग अलग जगह बनेंगे, जैसे यहाँ पर भी बना, यहाँ पर भी बना, तो इनको एक तरफ लेना ही पड़ता है, जैसा अस्पष्ट फलनों के अवकलन में किया था, dy by D x एक साइड, बाकी सब एक साइड, फिर dy by D x की वैल्यू निकाल के सब एक साइड कर दो, ठीक। तो यहाँ से हमने क्या किया, सीधे लॉग लेके स्टार्ट किया अवकलन, यहाँ पे गुणा नियम लगना था, ये फलन अलग, ये फलन अलग, ये फलन अलग, ये फलन अलग, तो इस गुणा नियम को मैंने यहाँ पर ये खोला, बस वैसे ही खोल दो प्रॉपर, बस वही उसके बाद dy by D x एक साइड ले लो, बाकी dy by D x की यहाँ से वैल्यू निकाल लो, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्लियर? बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, मजेदार क्वेश्चन, सारे मजेदार क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट लिखना कोई जरूरी नहीं है, सारे स्टार मार्क क्वेश्चन है जो आपको एकदम दिमाग में घुसे होने चाहिए, कोई जरूरी नहीं यही आएगा, हो सकता है y नीचे दे दे कॉस कॉस एक्स ऊपर दे दे, x नीचे दे दे कॉस वाई ऊपर दे दे, लेकिन पैटर्न तो सेम रहेगा, कॉन्सेप्ट तो सेम रहेगा, करना तो ऐसे ही होगा, आंसर तो आएगा ही, आंसर कहाँ जाएगा, ठीक है। क्लियर सभी को यहां तक? तो ये हो गया हमारे पास फलन की घात फलन पर क्वेश्चन। हमने दो फलन किए, इंपॉर्टेंट वाले और बड़े बड़े क्वेश्चन किए, छोटे वाले क्वेश्चन हमने अपने मन से नहीं उठाए ताकि ये कर लोगे तो वो तो अपने आप हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास फलन की घात फलन पर क्वेश्चन। अगला टॉपिक जो हमारा स्टार्ट होता है वो प्राचलिक फलनों का अवकलन स्टार्ट होता है। प्राचल, प्राचलिक के बारे में पढ़ा, पैरामीट्रिक जो हमारे पास अवकलन होते हैं फलन, इसमें यहाँ थीटा यहाँ पे कहीं लिखा होगा या कहीं टी के रूप में दिया जाएगा, बेहद आसान होते हैं, कुछ नहीं करना होता है। इसमें जब हमें dy by D x निकालना है तो एक फार्मूला बस याद रखो, dy by D x अगर हमें निकालना है यहाँ पर जब प्राचलिक फलनों का अवकलन में, तो क्या करना है, पहले dy upon D theta और फिर d d x upon d theta, बस इनका भाग निकालो, dy upon d theta अलग निकाल लो, y बराबर जो फलन दिया गया है, और dx upon d theta इस x वाले से अवकलन करके निकाल लो। यहाँ हमने थीटा लिया है, अगर ये फलन t के रूप में होगा तो dy upon d t, dx upon d t हो जाएगा। ऐसा अगला क्वेश्चन हमने लिया है, ये यहाँ पे t के रूप में, तो यहाँ पर फार्मूला क्या होगा, यहाँ पर फार्मूला होगा, हमें dy by D x ही निकालना है, हमें तो अवकलन ही करना है, तो यहाँ पर फार्मूला क्या हो जाएगा, dy upon d t, पहले dy upon d t निकाल लो, फिर dx upon d t निकाल लो। एक बार हम क्या करेंगे, x का t के सापेक्ष अवकलन, एक बार y का t के, मतलब y वाला जो फलन दिया गया उसका t के सापेक्ष अवकलन, ठीक, ये x बराबर फलन दिया गया उसका t के सापेक्ष, ऐसे यहाँ पर थीटा के रूप में दिया गया तो थीटा के सापेक्ष अवकलन करेंगे इस y वाले फलन का, थीटा के सापेक्ष अवकलन करेंगे इस x वाले फलन का, बस दोनों निकाल के अलग अलग निकाल के इस फार्मूले में वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। कैसे करना है देखो समझ लेते हैं। प्राचलिक फलनों में यही होगा, कभी थीटा के रूप में कभी टी के रूप में कुछ लिखा हो, करना कुछ नहीं, पैटर्न सेम है, मैं बताता हूं अभी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कैसे करना है, जैसे पहले वाला उठाया, मान लो ये ले रहे हैं x बराबर a theta minus sine theta, यहां से हम क्या निकालेंगे, dx upon d theta, ठीक, क्योंकि x वाला फलन है, थीटा के सापेक्ष अवकलन करना है, कोई दिक्कत नहीं, फार्मूले थीटा के सापेक्ष लगेंगे, ए कांस्टेंट है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ थीटा है, थीटा का वन हो जाएगा, जैसे x के सापेक्ष करते हैं और यहाँ पर x होता है तो वन हो जाता है, यहाँ थीटा के सापेक्ष कर रहे हैं, यहाँ थीटा है वन हो जाएगा, माइनस साइन थीटा का क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, हो गया अवकलन, ये आ गया dx upon d theta, ठीक, dx upon d theta आ गया, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलो y वाला लिख लो, ये हो गया पहला, मान लो पहली समीकरण लिख लो इसको, y बराबर क्या दिया गया, बहुत आसान है, a one plus cos theta, इसको लिख लो dy upon d theta निकाल लें यहां से, ठीक, थीटा के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं, यहां पे लिख दें थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, यहां पर भी लिख देते हैं थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक। ये 5.6 में हम लोगों को दिए गए, 5.5 लोग कर लेते, 5.6 पर हम लोग क्वेश्चन दिए गए। इसके बाद एक एक्सरसाइज बची 5.7, बस थोड़ा सा देर और रुको, अभी हमारा चैप्टर फिनिश होता है। dy upon d theta हो जाएगा, यहाँ से थीटा के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो ए तो कांस्टेंट है, कोई दिक्कत नहीं, वन का जीरो हो जाएगा, कॉस थीटा का हो जाएगा माइनस का साइन थीटा, तो यहाँ से dy upon d theta क्या आ जाएगा, ये आ गया ए और ये आ गया माइनस का साइन थीटा, ठीक, तो माइनस ए साइन थीटा यहाँ से निकल आया। ये समीकरण दो आ गया, समीकरण एक और दो की वैल्यू सीधे फार्मूले में रख दो इसी में, तो dy by D x हमें निकालना था, वो आ गया हमारे पास dy upon d theta, कहाँ आया dy upon d theta, ये माइनस का ए साइन थीटा रख दो, dx upon d theta कहाँ आया, ये आया, रख दो a one minus cos theta, answer हो गया, यही आंसर है। थोड़ा सिंप्लीफाई हो रहा है तो सिंप्लीफाई कर लो, ए से ए काट लो, कट जाएगा। एक चीज और हो सकती है, साइन थीटा का अगर हम थीटा बाई टू वाला फार्मूला लगा दें, देखो क्या हो जाएगा, आंसर तो आ गया है, अगर सिंप्लीफाई कर देंगे तो अच्छा लगेगा, एग्जामिनर को लगेगा कि नहीं बच्चे को आता था, ऐसे नहीं कि कुछ भी चल रहा था हवा में करके आया, कुछ नहीं, सिंप्लीफाई हो रहा है, हमें आती है त्रिकोणमिति फलन करते हैं ना, साइन थीटा का एक वो फार्मूला हमें पता है, two sine theta by two और cos theta by two, theta by two और थीटा बाई टू, क्योंकि साइन थीटा का लगाया तो two sine theta by two cos theta by two, one minus cos theta क्या हो जाएगा, two sine square theta by two, यहां से हो जाएगा two sine square theta by two, एक स्क्वायर से एक थीटा बाई टू चला जाएगा, टू से टू चला जाएगा, सीधे आ जाएगा d y upon d x बराबर क्या आ जाएगा, one minus cos theta by two और साइन थीटा बाई टू हो जाएगा cot theta by two, answer हो गया cot theta by two. Simplify कर दोगे तो अच्छी बात है, नहीं करोगे मार्क्स नहीं कटना चाहिए, कम चांस है मार्क्स कटे, आधा आधा नंबर भले ही काट दे कोई अब ऐसा एग्जामिनर बैठा हो, लेकिन आता है तो कर दो, वैसे कटता नहीं है मार्क्स, आंसर आपका सही है, लेकिन आता है तो कर दो, सही रहता है। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है। दोनों फार्मूला, ये कॉस का वो वाला लगा है कॉस टू थीटा बराबर, या फिर आप वैसे लिख सकते हो कि कॉस टू थीटा बराबर वो वाला फार्मूला लगा दें जिससे वन कैंसिल हो जाए, तो सर ये हो जाएगा One minus two sine square theta by two, तो यहाँ प्लस आ जाएगा, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, ठीक। ये वाला फार्मूला लगा है, वही लिखा है डायरेक्टली। क्लियर है सभी को? तो इस प्रकार से हमें प्राचलिक फलनों का अवकलन करना है। पैरामेट्रिक जो हमारे पास फलन होते हैं जिसमें मतलब डायरेक्टली एक्स या वाई के रूप में फलन नहीं, उसमें कुछ टीटा या टी कुछ इस प्रकार का प्राचल दिया होगा, पैरामेट्रिक कोई हमारे पास वेरिएबल दिया होता है, ये भी वेरिएबल होता है, थीटा भी एक वेरिएबल है, बस उसको प्राचल बोलते हैं। उसी के अकॉर्डिंग हम उसका अवकलन कर देते हैं। पहले हमें बस जो दिया गया है उसका वाई के सापेक्ष, फिर नीचे मतलब थीटा के सापेक्ष वाई वाले का, फिर थीटा के सापेक्ष एक्स वाले का, दोनों का भाग दे दो, आंसर आ जाता है। सेम इसी पैटर्न पर मैंने एक और क्वेश्चन लिया है, इसमें टी दिया गया है, जैसे वहां थीटा था या टी था, करना सेम काम है, कर लेते हैं यहाँ पे भी। दो छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं है ये, मतलब जो क्वेश्चन दिए गए थे एक्सरसाइज में बहुत छोटे छोटे दिए गए थे, मैंने बड़े लॉन्ग आराम से इसी वजह से उठाए हैं ताकि आप लोगों को सारी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। उठाते पहले इसी को लेते, ये हमारे पास क्या दिया गया, x बराबर a cos t cos t plus log tan t बटे दो, थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर, थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर करो अवकलन थीटा के सापेक्ष, dx upon d theta बराबर ए कांस्टेंट है बाहर रहने दो, cos t का क्या हो जाएगा, cos t का सर माइनस साइन t होगा तो माइनस लगा लो, minus sine t plus log tan two t by का क्या हो जाएगा, log का तो होता है sir one upon tan t by two, log t मतलब कि log के अंदर जो भी वन अपॉन हो जाएगा, थीटा यार क्यों लिख रहे हो यार, t है तो t लिखो भाई, थीटा ही लिखते रहोगे। टी के सापेक्ष अवकलन करने पर यहाँ पे टी के सापेक्ष करेंगे क्योंकि टी दिया गया, ठीक है। तो one upon tan t by two, tan t by two का दोबारा करेंगे तो टेन टी का होता है मतलब सेक एक्स, लॉग एक्स का होता है, टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स, ऐसे टेन एक्स का या टेन टी बाई टू का sec square t by two, t by two का दोबारा करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा क्योंकि वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, टी का वन हो जाएगा। ये हमारे पास आ गया, ठीक। D y by d d t, d x upon d t, क्या बोले जा रहे हो, minus sine t, tan t को हम लिख सकते हैं cos t upon sine t, cos t by two sine t by two, sine t by two सीधा ऊपर चला जाएगा, plus sine a cos t by two, ये हो गया कॉस टी बाई टू, नीचे आ गया साइन टी बाई टू। कोई दिक्कत, क्योंकि टेन टी बाई टू था, इसको साइन अपॉन कॉस करेंगे, साइन अपॉन कॉस, कॉस को ऊपर लेगा तो कॉस टी बाई टू हो गया। Sec square t by two, इसको ऐसे ही रहना तो कोई दिक्कत नहीं है, sec square t by two और वन अपॉन टू, जितना सॉल्व हो सकता है। ये इसी पार्ट में थोड़ा है, वो पार्ट तो बहुत आसान है, और कुछ हो सकता है।
सेक स्क्वायर, सेक स्क्वायर को वन अपॉन यहीं पे कर लेते हैं। देखो एक काम करो, यहाँ पे काम करते हैं, सेक स्क्वायर को लिख लेते हैं one upon cos square t by two into one upon two. तो इससे कॉस स्क्वायर से एक ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक। ये नीचे क्या बन गया देखो, फार्मूला बन जाएगा, क्या बात है, मजेदार हो गया। ए ध्यान से देखना, माइनस साइन टी ऐसे रहने दो, प्लस ये वन है ऊपर, वन रहने दो, कोई दिक्कत नहीं। नीचे देखो ये टू है, टू आगे लिख लो, साइन टी बाई टू सब गुणा में है, और फिर यहाँ से एक कॉस टी बाई टू बचा। ये फार्मूला देखो नीचे बन गया, बन गया two sine t by two cos sine t by cos t by two, जैसे ये फार्मूला भी पीछे लगाया था हमने, two sine theta by two cos theta by two sine theta का फार्मूला था, ऐसे ये साइन टी का फार्मूला हो जाएगा, बस आसान हो जाएगा यहाँ से। लेकिन देखो सॉल्व सॉल्व हमारा अवकलन एक ही लाइन में खत्म हो गया था, यहाँ पे खत्म हो गया था। इसके बाद त्रिकोणमिति का सिंप्लीफिकेशन चल रहा है, तो सॉल्व करने से चीजें बहुत आसान होती हैं, बस सॉल्व करना है हमें दिमाग से थोड़ा। माइनस का साइन टी प्लस का ये वन अपॉन बन जाएगा साइन टी, और सॉल्व होगा अभी देखना, एलसीएम ले लो, dx upon D T बराबर ए, एलसीएम ले लो, minus sine square t plus one upon sine t, ठीक, one minus sine square t, अरे one minus sine square t क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर टी, नीचे क्या है साइन टी, बस यहीं पे छोड़ दो, इसको दे दो समीकरण एक। पहले ही पार्ट थोड़ा लेंदी था, लेंदी क्या थोड़ा सिंप्लीफिकेशन था, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन करता हूँ जो भी मैंने सिंप्लीफाई किया वहां तक जैसे पहुंचे हैं। ये हमारे पास फलन था, हमें टी के सापेक्ष करना था क्योंकि टी में दिया गया था, तो टी के सापेक्ष अवकलन किया, ए कांस्टेंट है बाहर रहने दो, कॉस टी का हमारे पास माइनस साइन टी हो गया, log sine log tan t by two, log के साथ जो भी लिखा हो वो वन अपॉन में आ जाता है, फिर इसका दोबारा किया तो टेन टी बाई टू का sec square t by two, फिर टी बाई टू का दोबारा करेंगे तो वन बाई टू। अब यहाँ पर क्या हुआ, tan t by t by two को हमने cos t by two upon sine t by two लिखा, a sine t by two cos t by two लिखा, कॉस को हम ऊपर ले गए तो ये ऊपर आ गया cos t by two sine t by two, ठीक। और sec square t by two को one upon cos square t by two लिख दिया, जैसे sec t one upon cos t, वैसे one sec square t by two one upon cos square t by two, square से एक कॉस कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे two sine t by two cos t by two एक साथ ले लिया क्योंकि फार्मूला बन गया साइन टी का, ये ऐसे रहने दिया। एलसीएम ले लिया sine square t plus one upon sine t, one minus sine square t, क्योंकि one minus sine square theta cos square theta होता है, सीधा कॉस स्क्वायर टी बन गया। इसको यहीं पे छोड़ दिया, अभी ना कुछ बदलो क्योंकि आगे कुछ ना कुछ और कैंसिल होगा, देखना। अब इसको उठाओ सीधा, ये हो गया हमारे पास एक्स वाला, अब वाई वाला उठाया, वाई बराबर क्या दिया गया ए साइन टी, इसका क्या करते हैं टी के सापेक्ष अवकलन लिख देते हैं, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर करते हैं भाई, टी के सापेक्ष अवकलन करना स्टार्ट करते हैं। D y by d t, d by d t a sine t, d y by d t, a constant है बाहर ले लो, साइन टी का हो जाएगा कॉस टी, यही आएगा, ए कॉस टी आ जाएगा। फार्मूला हमारे पास है, ये समीकरण दो हो गया, समीकरण एक हमने पीछे निकाला था, समीकरण दो ये हो गया, इस फार्मूले में वैल्यू रख दो हमें, क्योंकि dy by D x चाहिए तो dy by D x लिख लो भाई इसको, तो dy by D x चाहिए तो dy by D x यहाँ से निकाल लेते हैं। तो dy by D x क्या हो जाएगा सर, जो dy by D T आया है ए कॉस टी ऊपर लिख लिया, और नीचे जो हमारे पास ये आया क्या है, a cos square t by two sine t by two, a cos square t बटे sine square t, sine t है ना केवल साइन टी, ए से ए कट गया, एक कॉस से एक कॉस कट गया, ये ऊपर चला जाएगा, ये यहाँ, तो dy by D x हमारे पास क्या आ गया, sine t upon cos t equal to tan t. कितना लंबा क्वेश्चन था, आंसर देखो क्या आ रहा है, टेन टी। आंसर हमारे पास सीधे यहाँ से निकल के आ जाएगा क्या, टेन टी। आराम से dy by D x का हमारे पास आंसर निकल के आ जाएगा। ये पार्ट हमने सिंप्लीफाई कर लिया था, इसको अवकलन कर दिया, ए कॉस टी आया, सीधे इसी फार्मूले में जाके वैल्यू उठा के पुट कर दी, जो ये फार्मूला पड़ा था इसी में रख दी, बस आंसर आ गया टेन टी। क्लियर है सभी को? कोई डाउट कोई समस्या हो तो बताओ, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। तो प्राचलिक फलनों पर बस ऐसे ही क्वेश्चंस बनेंगे, हमें वही करना होगा इसी प्रॉपर फिक्स पैटर्न में। यहाँ थीटा है, टी है, कभी कुछ और दे दे तो उसी के सापेक्ष पहले आप अवकलन स्टार्ट करो। ज़्यादातर यही होता है कि इसमें कि या तो थीटा में दिया होता है या तो टी में दिया होता है, ठीक है, यही दो ज़्यादा देता है पैरामेट्रिक। तो बस ऐसे ही स्टार्ट करो, पहले जो फलन एक्स के साथ इसका टी थीटा के सापेक्ष इस एक्स वाले फलन का, फिर थीटा के सापेक्ष वाई वाले का, फिर जो वाई वाला अवकलन है नीचे में एक्स वाला अवकलन है, वाई वाला जो अवकलन थीटा के सापेक्ष आया फिर एक्स वाला, दोनों का भाग कर दो, आंसर आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक सबको क्लियर है? ये हम लोग लगभग 5.6 हम लोग लगभग फिनिश कर चुके हैं। अब अंतिम एक्सरसाइज की तरफ हम लोग पहुंच रहे हैं, 5.7 एक्सरसाइज, द्वितीय कोट का अवकलन हमें यहाँ से स्टार्ट करना है। 5.7 तक, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या नहीं, ऐसे ही आराम से करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, बस आराम से ऐसे ही हम सारे एक एक करके सारे वन शॉट कंप्लीट कर लेंगे, सारी चीजें कंप्लीट कर लेंगे, पूरा प्रॉपर रिवीजन हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं, आपने दो वन शॉट पहले भी देख चुके हो, ये एक वन शॉट में थोड़ा सा टेक्निकल इशू आया था पिछले वाले पार्ट में इसमें, लेकिन वो फ्राइडे को अपलोड करा दिया था आपका, तो फ्राइडे को आपको अपलोड मिल गया है वो, ठीक है। तो वो पूरा प्रॉपर पहले उसको देखना, फिर इसको देखना, दोनों पार्ट कंप्लीट कर लेना। अगर फ्राइडे को नहीं भी देख पाया तो आज संडे है, मान लो आज दोनों पार्ट हो जाएंगे, तो आज दोनों पार्ट एक ही दिन में कंप्लीट कर लेना, ज़्यादा नहीं है, दो घंटे का सुबह ले लेना, दो घंटे का शाम, चार घंटे में निपट जाएगा। ऐसे साढ़े तीन पौने चार घंटे का आराम से क्वेश्चन सारे सॉल्व कर लेना। तो बहुत इंपॉर्टेंट है वन शॉट ये, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर चल रहा है, यहाँ से कलन का पार्ट स्टार्ट हो गया है।
इसी से आगे की चैप्टर लिंक है, आगे हम लोग फिर समाकलन पे पहुंचेंगे। अभी तो अवकलन के अनुप्रयोग का आएगा अगला, ऐसे ही क्रम से चलेंगे, फिर समाकलन पे पहुंचेंगे, फिर समाकलन के अनुप्रयोग आएगा, फिर अवकल समीकरण आएगा। पहले एक कलन वाला पार्ट कर लेंगे, फिर स्टार्टिंग के दोनों चैप्टर के आपको दे देंगे, संबंध फलन, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का। वैसे डिटेल में लेक्चर हमने पढ़ाए हुए हैं आपको, वो Doubtnut क्लासेस पे पढ़ाए हुए हैं, तो बट हम वन शॉट आपको सारे ही अवेलेबल होंगे, उसके लिए परेशान ना हो, और आपके एग्जाम के बहुत पहले सारे कंप्लीट करा लेंगे ताकि तैयारी आप बहुत अच्छे से कर सको। तो अब स्टार्ट करते हैं हम लोग, अंतिम अपना टॉपिक चल रहा है, ज्यादा चीजें नहीं रह गई, कुछ द्वितीय कोट के अवकलन के क्वेश्चंस करने, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लाए, सारे बढ़िया क्वेश्चन है, इन्हीं को करेंगे। कुछ पहला क्वेश्चन तो सिंपल वाला है, कहाँ गया ये, आसान सा है, टेन इनवर्स एक्स का अवकलन तो पता ही है one upon one plus x square होता है, लेकिन उसका दोबारा से हमें अवकलन करना पड़ेगा क्योंकि द्वितीय कोटि के अवकलन की बात होती है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम लोग बात करें, एक बार जैसे हम लोग अवकलन करते हैं तो उसको हम dy by D x लिखते हैं, जैसे एक बार अवकलन किया तो उसे dy by D x करते हैं, इसी का जब हम दोबारा अवकलन कर देते हैं तो वो d two y upon d x two हो जाता है। इसे ही हम द्वितीय कोटि का अवकलन करते हैं। इसी को अगर हम तिबारा अवकलित कर दें, मतलब तीसरी बार अवकलित कर दें, तो d three y upon d x three हो जाता है। मतलब कि ऐसे हम कितनी बार भी अवकलन कर सकते हैं और वो हमारे पास अगली कोटि का अवकलन होता प्राप्त होता जाएगा हमें। ये प्रथम कोटि का, द्वितीय कोटि का, तृतीय कोटि का। आगे पूछते वैसे द्वितीय कोटि तक हमारे एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, तृतीय कोटि का चांसेस कम होता है। अगर पूछ भी देगा तो आराम से कर सकते हैं। पहले एक बार अवकलन जैसे y बराबर कोई फलन दिया गया, उसका एक बार अवकलन कर दिया dy by D x, उसी फलन का दोबारा कर दो d two y by d x two, तिबारा कर दो, तीसरी बार कर दो d three y by d x three. तो ऐसे ही हमें करना है। इसको क्या करते हैं, पहले एक बार मान लेते हैं कि y बराबर ही हमें मान लो दिया गया है, हमने लिखा y बराबर tan इनवर्स x। पहले इसका एक बार अवकलन करते हैं x के सापेक्ष, जैसे अभी तक करते थे, आसान है, डायरेक्ट फार्मूला है, dy by d x sir यहाँ से हो जाएगा one upon one plus x square. ये हम जानते हैं कि tan इनवर्स एक्स का फार्मूला होता है, डायरेक्ट यहाँ से अवकलन हो जाता है। अब अगर इसका दोबारा हमें अवकलन करना है तो हमें भाग नियम लगाना पड़ेगा, क्योंकि अंश और हर में कुछ लिखा है, तो मतलब कि क्वेश्चन रूल हमारे पास जो भाग नियम है उसकी बात करेंगे। D two y upon d x two की अगर बात करें तो क्या होगा सर, हर का स्क्वायर मैं कर रहा हूं, डायरेक्टली स्टार्ट कर रहा हूं, हर का square one plus x square का होल स्क्वायर, हर का स्क्वायर, हर को छोड़ा, अंश को अवकलित किया, पूरा लिखता हूं पहले, पूरा एक बार फार्मूला लिख ही देता हूं। जैसे वन प्लस एक्स स्क्वायर, हर का स्क्वायर, हर को छोड़ा, पहले हर को छोड़ना है, इसमें याद रखना है, और फिर हमें अंश का अवकलन करना है, वन का अवकलन करेंगे, माइनस लगाएंगे बीच में, फिर हम क्या करेंगे, फिर सर वन को छोड़ा और हर का अवकलन किया, d y by d x one plus x square, ऐसा कुछ, ठीक, कर दो अवकलित। तो यहां से हो जाएगा d two y upon d x two, ये क्या हो जाएगा, हर का तो स्क्वायर है तो ये तो यही रहेगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक। तो ये अच्छा एक्स स्क्वायर भी है साथ में, तो एक्स स्क्वायर भी ले लेना, क्योंकि एक्स स्क्वायर भी है फिर उसके बाद स्क्वायर है, तो हर का तो स्क्वायर रहेगा, हर को छोड़ दिया कोई बात नहीं, वन प्लस एक्स स्क्वायर हो गया। वन का अवकलन करेंगे कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, माइनस वन को छोड़ा, अंश का अवकलन किया जब हर का, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर सर ये बचा, ये d two y upon d x two, ये यहाँ से डायरेक्टली हमारे पास आ गया, ये तो जीरो हो गया, ये माइनस का टू एक्स बचा और बटे में हमारे पास क्या हुआ, वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। बस यही आंसर हो जाएगा। सिंपल है, आसान है, कर सकते हैं। एक हमने बेसिक क्वेश्चन लिया हुआ था, टेन इनवर्स एक्स का द्वितीय कोटि का अवकलन निकालना था। द्वितीय कोटि का अवकलन का मतलब यही था कि हमें d two y upon d x two की वैल्यू फाइंड करनी थी, वो वैल्यू हमने निकाल दी। पहले एक बार अवकलन किया तो d y by d x आ गया, इसी को जब हमने दोबारा अवकलित कर दिया तो हमें d two y by d x two मिल गया। क्लियर है यहाँ तक? ये हो गए हमारे पास द्वितीय कोटि का जो अवकलन है, इसकी प्रारंभ हो गया, इसकी स्टार्टिंग हम लोगों ने कर ली। अब अगर हम बात करें अगले पार्ट की, इसी पे अगला जो क्वेश्चन बनता है द्वितीय कोटि के अवकलन पर, वो कुछ इस प्रकार का है। क्वेश्चन वैसे ही है, एकदम हमें दिख रहा है कि y बराबर cos इनवर्स x है, इसका भी फार्मूला है d two y upon d x two निकालना है। लेकिन इस बार इसने एक चीज नहीं बोल दी, इसने कहा कि इसे केवल y के पदों में ज्ञात करो, केवल हमें y के पदों में ज्ञात करना है। देखो अगर हम इसका अवकलन कर रहे थे, देखो सिंपल, तो कुछ x के पदों में आंसर आ रहा है। ऐसे अगर हम इसका डायरेक्टली दो बार अवकलन करेंगे तो कुछ x के पदों में आंसर आएगा, लेकिन हमें उसे y के पदों में निकालना है। तो कैसे करना है सबसे पहले समझ लेते हैं। Y बराबर cos इनवर्स x, y के पदों में आंसर एक ही वजह से आएगा, जो ये y के रूप में फलन ये दिया गया इधर x के रूप में है, सॉरी इसको y के रूप में परिवर्तित कर लें। कैसे, x बराबर यहां से निकाल लें, इसको इधर भेज दें तो कितना हो जाएगा, x बराबर आ जाएगा cos y, ठीक। बस इस कंडीशन से क्या होगा, जब अवकलन करेंगे तो y में कुछ बनेगा फलन, ये हमारे पास जो y के पदों में आंसर आ जाएगा, हमें y के पदों का आंसर चाहिए, तो वही यहां से क्या करो, अब यहां से x के सापेक्ष अवकलन कर दो, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर कर देते हैं। ये cos y लिखा है, इसको इधर ही लिख लेते हैं dy by d x cos y, इसको x को उधर लिख देते हैं dy by d x x। Cos y का अवकलन क्या हो जाएगा, माइनस का साइन y, y का दोबारा करना पड़ेगा तो dy by D x क्या हो जाएगा, dy by d x equal to x का अवकलन करेंगे ये डायरेक्टली वन हो जाएगा। देखो x जो आने वाला अभी था वो भी हमारे पास वन हो गया। अब यहां से dy by D x निकाल लेते हैं, तो dy by D x क्या आ गया सर, आ गया माइनस का वन अपॉन साइन वाई, और साइन वाई वन अपॉन में जो होता है उसे हम कॉसेक वाई लिख सकते हैं, तो ये आ गया हमारे पास कॉसेक वाई, क्या आ गया माइनस का कॉसेक वाई।
ठीक, ये कॉसेक वाई निकल आया। ये तो आ गया एक बार अवकलन, इसी का दोबारा अवकलन कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, d two y upon d x two मिल जाएगा। दोबारा अवकलन कर रहे हैं, x के सापेक्ष ही अवकलन कर रहे हैं, d y by d x किसका, माइनस के कॉसेक वाई का। कॉसेक वाई का वैसे अवकलन क्या होता है, क्योंकि कॉसेक एक्स का अगर एक्स के सापेक्ष हम अवकलन करते हैं उसका फार्मूला सर होता है कॉसेक एक्स कॉट एक्स, तो उसी प्रकार से यहां पर कर देते हैं minus cosec y cot y, और y का जब दोबारा करेंगे तो क्या आएगा, dy by D x, क्योंकि यहां पर y का दोबारा करना पड़ेगा, y का फिर से करेंगे। अब dy by D x हमने यहां पर निकाल रखा है, क्या माइनस का कॉसेक वाई यहां उठा के रख दो, तो d two y upon d x two जो आ गया वो आ गया माइनस का कॉसेक वाई कॉट वाई, और dy by D x हमने निकाल रखा है, माइनस का कॉसेक वाई यहाँ पे रख दो, तो माइनस का ये हो गया कॉसेक वाई, तो आंसर हमारे पास क्या आएगा, माइनस का cosec square y cot y, ये हमारे पास आ गया इसका आंसर। वाई के पदों में देखो पूरा आंसर जो आ रहा है वो वाई के पदों में आ रहा है, एक्स का कोई पद तुम्हें वहां पे नहीं दिख रहा है। यही इस प्रश्न में बस थोड़ी सी खास बात थी, इस वजह से मुझे लेना पड़ा कि यहाँ पर तो अवकलन हमें डायरेक्ट कर ही देना, जैसे दोबारा अवकलन पूछ दे किसी क्वेश्चन में कि द्वितीय कोट का इसका अवकलन ज्ञात करो, या कोई फलन देके कह दे d two y upon d x two निकालो, तो पहले उसको एक बार अवकलित कर दो एक्स के सापेक्ष, फिर उसको दोबारा कर दो, जो आंसर है वही आंसर है, जैसा इसमें किया, पहले इसको एक बार किया, फिर जो बना उसका फिर से कर दिया, तो वो d two y upon d x two बन गया। अगर आपसे ये क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट लाया, इनवर्स का एक फलन दिया और कहा उसको y के पदों में निकालो, अगर हम डायरेक्टली अवकलन करते जैसा हमने पीछे देखा तो आंसर x के पदों में आता, अगर हम डायरेक्ट स्टार्ट कर देते तो यहां से क्या करो, x को y के रूप में परिवर्तित कर लिया, अब यहां से अवकलन स्टार्ट कर दिया, इसके बाद आंसर जो आया वो y के पदों में आ जाएगा। यही ये क्वेश्चन में मांग रहा था हमसे, डायरेक्ट आंसर यहां से निकल आएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है ये सारे। चले आगे, अब थोड़ा और अच्छा क्वेश्चन लेते हैं इसी पर, अभी दो तीन क्वेश्चन और करेंगे इस पे, और अच्छा क्वेश्चन लेते हैं। अब लास्ट एक्सरसाइज चल रही है अपना, बस जल्दी, अब हम लोग बिल्कुल अंतिम है, बस मुश्किल से आधा घंटा और लगेगा, सॉल्व हो जाएंगे सारे क्वेश्चन। लास्ट में एकदम बस थोड़े से क्वेश्चन बचे, कर लेते हैं इन्हें, फिनिश करते हैं अच्छे से पूरा। जब पूरा अच्छे से होना ही है तो फिर अच्छे ही से होगा। कह रहा है यदि y बराबर एक हमें फलन दे रखा है, कुछ इस प्रकार से फलन दे रखा है, तो दर्शाइए x square y two plus x y one plus y equal to zero. अच्छा, ये वाई वन और वाई टू का मतलब समझ में आ रहा है? ये इसी वजह से एग्जाम्पल लिया है। कभी कभी ऐसे वाई टू वाई वन और ये वाई लिखा है, वाई तो दिख रहा है कि डायरेक्ट ऊपर दिया गया, लेकिन वाई वन का मतलब क्या होता है सर? वाई वन का मतलब होता है एक बार अवकलन, किसका? वाई का, एक्स के सापेक्ष। तो वाई वन का मतलब क्या होता है कि एक बार जब अवकलन किया जाए dy by D x. इसी प्रकार वाई टू का मतलब क्या होता है? दो बार अवकलन, मतलब कि द्वितीय कोटि का अवकलन। तो d two y upon d x two जो होता है उसी को हम वाई टू बोलते हैं, और dy by D x होता है उसी को हम वाई वन बोलते हैं। कभी कभी शॉर्ट फॉर्म में क्वेश्चन में लिखता है और ज्यादा चांसेस रहते हैं ऐसे क्वेश्चन आने की, जहां ये वाई वन वाई टू ऐसे लिखे आएंगे। वाई का मतलब तो दिख रहा है कि वाई एक फलन है, वाई वन मतलब उसी फलन का जब अवकलन कर दिया गया एक्स के सापेक्ष, वाई टू मतलब उसी एक्स के सापेक्ष जो अवकलन हुआ तो उसका दोबारा अवकलन, द्वितीय कोटि का जब अवकलन कर दिया गया तो उसे हम वाई टू बोलेंगे।
बस ये बात दिमाग में रखना, इसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं, समझ गए ना ये बात। चलते हैं आगे, फलन लेते हैं सीधे y बराबर, अवकलन ही करना है हमें, y1 भी निकालना पड़ेगा, y2 भी निकालना पड़ेगा, y तो हमें दिया ही गया, फिर हम देखेंगे कि ये जीरो आ रहा है कि नहीं, इसे सिद्ध करना है। तो y1 y2 तो निकालना ही पड़ेगा, तो पहले y1 निकालेंगे। y बराबर फलन क्या दिया गया है, three cos log x plus four sine log x, ठीक, ये हमें फलन दिया गया है। ठीक, इसके बाद एक और था, हाँ ठीक है कोई नहीं, ये हमें एक फलन दिया गया है। करते हैं भाई, <clears throat> समझते हैं, अवकलन करते हैं, सीधा x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो आ जाएगा dy by D x, three छोड़ दिया कोई दिक्कत नहीं, cos x श्रृंखला नियम लगेगा, थ्री कांस्टेंट है, cos x का किया तो माइनस का sin x, x की जगह है log x तो log x रख दो, log x का दोबारा करना पड़ेगा तो इंटू में वन अपॉन एक्स आ जाएगा, plus four sine x cos x होता है, x की जगह है log x तो log x रख दो, x का दोबारा से करना पड़ेगा वन बाई एक्स, डायरेक्टली अवकलन कर दिया हमने, यहाँ पर x के सापेक्ष अवकलन किया डायरेक्ट। अब तो इतना तो हो ही गया यार, इतना तो आ ही गया ना हम लोगों को कि डायरेक्ट हम श्रृंखला नियम लगा सकते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार से आ गया dy by d x, minus वाले को ये माइनस का हो जाएगा, इसको पीछे लिख लेते हैं, इसको आगे लिख लेते हैं, इससे प्लस का आगे रहेगा। तो वन अपॉन एक्स दोनों से कॉमन है, इससे वन अपॉन एक्स, इससे वन अपॉन एक्स कॉमन ले लिया। फोर कॉस लॉग एक्स इसको पहले लिख लिया क्योंकि प्लस का इस वजह से लिख लिया, बाकी और कोई बात नहीं है। माइनस इसको लिख दिया थ्री साइन लॉग एक्स। यहां तक बात क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं, यहां तक कोई समस्या तो नहीं, कुछ नहीं किया, सिंपल एक्स के सापेक्ष अवकलन किया, ये थ्री हो गया, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स हो गया, एक्स की जगह लॉग एक्स था इसका दोबारा कर दिया, ऐसे यहाँ पे four sine log x, four constant बाहर, साइन का कॉस एक्स, एक्स की जगह लॉग एक्स था उसको रख दिया, या लॉग एक्स का दोबारा one upon x, one upon x दोनों से कॉमन बाहर, इसको पीछे रख दिया, इसको आगे रख दिया, ये प्लस का था ये आगे आ गया, ये माइनस का था इसको पीछे लिख दिया, बस और कुछ नहीं किया। ठीक, यहां तक बात क्लियर। अब d two y by d x two निकालने के लिए हमें दोबारा से अवकलन करना पड़ेगा, इस बार लेकिन थोड़ा सा लंबा काम हो गया, दो फलन हो गए। देखो पहला फलन ये दिख रहा होगा, एक गुणा में इसके साथ ये पूरा फलन दिख रहा है, या तो यहाँ पे हम यही करते कि इनका दोनों का अलग सॉल्व करते, इनका दोनों का, इससे बढ़िया वन अपॉन एक्स ले लिया, थोड़ा लंबा होगा कोई नहीं, आराम से सॉल्व हो जाएगा। इसको फर्स्ट मानो, इसको सेकेंड मानो, वही काम करना पड़ेगा। इसको फर्स्ट मानो, इसको सेकेंड मानो, या इसको सेकेंड मानो उसको फर्स्ट मानो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, जिसको चाहो उसको मान लो, आराम से बस वैसे ही अवकलन करना है। स्टार्ट करते हैं, हम अवकलन लिख रहे हैं, ठीक है, इसको हटा दे रहे हैं, बाकी आपको पता है। ठीक, चलते लिखते हैं d two y upon d x two, वन अपॉन एक्स का अवकलन अच्छा क्या होगा सर, हम अलग से करके दिखा दे रहे हैं, d y by d x, one upon x का हम अवकलन अलग से तुम्हें भाई दिखा दे रहे हैं कि वन अपॉन एक्स जो होता है इसका मतलब क्या होता है, एक्स की पावर माइनस वन, और माइनस वन इधर आगे आ जाएगी तो एक्स की power minus one minus one, क्योंकि एक्स की पावर एन माइनस वन आगे माइनस वन माइनस वन, तो माइनस वन एक्स की पावर माइनस टू मतलब माइनस एक्स की पावर माइनस टू, तो minus one upon x square, ऐसा ही कुछ आएगा। माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर होता है वन अपॉन एक्स का अवकलन। वैसे डायरेक्टली भी यूज करते रहते हैं, याद होना चाहिए इतने तो याद होना चाहिए क्योंकि बार बार यूज में आता है। तो वन अपॉन एक्स का अवकलन क्या होगा, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक। अब इसको हम डायरेक्टली वहां पे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं भाई। माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, इसका अवकलन कर दिया पहले वाले को, दूसरे वाले को छोड़ दिया, दूसरे वाले को ऐसे रख देते हैं वन अपॉन एक्स स्क्वायर, दूसरा वाला ऐसे रहने दिया four cos log x minus three sine log x, ठीक, बीच में प्लस का साइन। अब इस बार वन अपॉन एक्स को छोड़ा, इसका अवकलन कर रहे हैं, तो वन अपॉन एक्स को छोड़ा, अब इसको अवकलित कर रहे हैं, four cos log x minus three sine log x, four cos log x का क्या हो जाएगा अवकलन सर, फोर का हो जाएगा फोर तो कांस्टेंट, कॉस लॉग एक्स का माइनस साइन लॉग एक्स, और लॉग एक्स का दोबारा करेंगे तो वन अपॉन एक्स आ जाएगा, ठीक। इधर आओ, minus three sine log x, minus ले लो भाई, थ्री साइन का हो जाएगा कॉस, और लॉग एक्स तो लॉग एक्स रहेगा, और लॉग एक्स का दोबारा करेंगे तो वन अपॉन एक्स आ जाएगा। कुछ इस प्रकार का सिनेरियो हो गया। एक लाइन और हम नीचे लिख रहे हैं, ध्यान से देखोगे, d two y upon d x two हो गया, दोबारा अवकलन कर दिया है, बस अब इसको समेटना है और कुछ ऐसा बनाना है, अभी बन जाएगा, देखना। माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर ऐसे रहने दो। ये क्या लिखा है, अच्छा देखो इसको, देखो क्या लिखा है, ये तो पूरा हमने छोड़ दिया था ना, ये four cos log x minus three sine, ये पूरा छोड़ दिया था। ये क्या है, four cos log x minus three sine log x क्या लिखा हुआ है, ये हमारे पास बराबर है d y by d x के, वन अपॉन एक्स भी लेकिन साथ में, तो वन अपॉन एक्स के साथ में ये क्या है, इसके बराबर है। तो सिंपल इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह हम x d y by d x लिख सकते हैं। एक्स को अगर हम इधर भेज दें, बात समझना, four cos log x minus three sine log x की जगह अगर हम एक्स को इधर भेज दें तो इसकी वैल्यू क्या है, x d y by d x, यही तो है, एक्स को इधर भेज दो तो x d y by d x की वैल्यू यही है। तो यहां पर मैं क्या लिख देता हूं, x d y by d x, सीधा मैं लिख रहा हूं, ये सीधे वही लिखा है, d y by d x ही लिखा है भाई, ये सीधा d y by d x ही लिखा है, बस एक्स को मैंने इधर भेज दिया, वही लिखा है, ठीक। प्लस लगा लो, ये वन अपॉन एक्स है, ये वन अपॉन एक्स है, ये वन अपॉन एक्स है, ये वन अपॉन एक्स यहां से कॉमन आएगा, यहां से बाहर कॉमन आएगा तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया। अंदर क्या बचा, इस बार देख लेते हैं अंदर हमारे पास क्या बचा। हम्म, अंदर बचा हमारे पास माइनस भी है, माइनस भी कॉमन ले लेते हैं ना, ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, माइनस भी कॉमन ले लो। एक काम करो, ये प्लस है, ये माइनस है, ये माइनस, माइनस साथ में कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, four sine log x और plus three cos log x, यही बचेगा। ध्यान से देख लो एक बार, मैं रुक रहा हूं यहां पर, एक बार ध्यान से समझ लो मैंने क्या किया यहाँ पर। मैं एक बार फिर से यहीं पे रिपीट कर देता हूँ इस बात को। हमने क्या किया, पहले तो एक बार अवकलन करके ये ला दिया। अब जब दोबारा अवकलन स्टार्ट किया तो कुछ इस प्रकार का बना। यहाँ पे हमने इंपॉर्टेंट स्टेप फॉलो की कि four cos log x minus three sine log x की वैल्यू x को अगर इधर भेज दें तो इसकी value x d y by d x हो जाएगी। बस इस x को उठा के इधर भेज दो तो हमारे पास क्या होगी, इसकी value x d y by d x होगी, वही रख दी। यहां से क्या किया, वन अपॉन एक्स है, वन अपॉन एक्स से बाहर कॉमन ले लिया, एक वन अपॉन एक्स पहले से था, वन अपॉन एक्स और आया तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया। यहाँ माइनस है, ये माइनस है तो माइनस भी बाहर ले लिया तो ये भी प्लस हो गया, ये भी प्लस हो गया। इतना काम किया है अभी बस, और कुछ नहीं। इससे आराम क्या हुई, अब इसको भी देख लो, ये देखो four sine log x plus three cos log x, यही लिखा है, three cos log x plus four sine log x, ये वाई के बराबर है, तो इस पूरी की जगह वाई आ जाएगा। ये जैसे x d y by d x आया ऐसे ही पूरी की जगह वाई आ जाएगा। लिख देते हैं क्या बन गया हमारे पास, d two y upon d x two equal to minus का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, क्या बन गया, x d y by d x minus का वन अपॉन एक्स स्क्वायर और ब्रैकेट में आ गया पूरा y, ये पूरा y के बराबर है तो उसकी जगह y लिख दी। अब माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर बाहर ले लो, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर पूरे से बाहर ले लिया तो x d y by d x, x d y by d x minus का y आ गया। ठीक भाई, कोई दिक्कत यहां तक, कोई समस्या? एक्स स्क्वायर को इधर भेज देते हैं तो x square d two y upon d x two equal to क्या आ जाएगा, माइनस का अंदर गुणा कर देंगे तो minus x d y by d x और प्लस का वाई, इसको इस साइड ले लो तो x square d two y by d x two plus का <coughs> माइनस वाला इधर आएगा, प्लस का हो गया x d y by d x minus का वाई इक्वल टू जीरो। ठीक, अब क्या करना, यहाँ माइनस एक यार कहीं पर रह रहा है क्या, रुक जाओ एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड भाई, एक सेकेंड, माइनस इसमें क्यों गुणा कर दिया मैंने, माइनस का one upon x square common लिया, अच्छा माइनस का कॉमन लिया तो ये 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 माइनस का कॉमन लिया, ये प्लस है, ये माइनस का कॉमन साथ में लिया तो ये प्लस हो जाएगा और ये हमारे पास माइनस हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ आके ये प्लस हो जाएगा। ठीक, क्योंकि ये माइनस का यहाँ से, ये माइनस का था, ये माइनस का पूरा माइनस लिया तो ये भी प्लस का हो गया, ये भी प्लस का हो गया, ये प्लस मतलब हमारे पास जो प्लस वाई था, इसके बाद एक्स स्क्वायर को इधर भेजा, माइनस का अंदर गुणा हुआ, माइनस का इधर गुणा हुआ। ठीक, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या तो नहीं। कहा कि हमने यहाँ पे माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर पूरे से कॉमन लिया, ठीक, एक्स स्क्वायर उधर भेज दिया, माइनस को अंदर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक क्लियर है। अब d two y upon d x two क्या होता है, बस आ गया, d two y upon d x two होता है वाई टू और d y by d x होता है वाई वन और प्लस का वाई इक्वल टू जीरो। यही तो प्रूव करना था, यही प्रूव करना था भाई, यही हमें सिद्ध करना था, प्रूव हो गया है। कुछ नहीं करना था, बस दो बार हमें अवकलन करना है। अवकलन थोड़ा सा पेचीदा है, पेचीदा क्या मतलब थोड़ा सा कैलकुलेटिव है कि यहाँ पे दिख रहा है कि कभी साइन एक्स के अंदर लॉग एक्स है, तो बस बिल्कुल माइनस प्लस के साइन के साथ रखना है हमें। एक बार अवकलन कर दो जैसे नॉर्मल करते हैं वैसे, फिर दोबारा अवकलन फॉलो करो, आप देखोगे कि अंदर वही चीजें बनेंगी जो ऊपर हम कहीं ना कहीं निकाल के आए। कभी y बनना है, कभी dy by D x बनना है, बस उसकी जगह रख दो। D two y by d x two होता है हमारे पास वाई टू, वाई टू की हम जानते ही हैं कि वाई टू का सर जो मतलब होता है वो हमारे पास होता है d two y upon d x two, और जो वाई वन का मतलब होता है वो d y by d x होता है, वही हमने रख दिया। D two y by d x two की जगह हमने वाई टू रख दिया और d y by d x की जगह हमने वाई वन रख दिया। आंसर हम लोगों का प्रूव हो गया। क्लियर, यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? अच्छा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ये लॉन्ग में बनने वाले क्वेश्चन है भाई, ये लॉन्ग में ही आएंगे, ये क्वेश्चन जो आएगा लॉन्ग में ही आएगा, प्रॉपर ऐसे ही करना है आपको, पूरे मार्क्स आपको मिलेंगे। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। अब लास्ट के कुछ क्वेश्चन रह गए इंपॉर्टेंट से, एक ये क्वेश्चन है अपने पास, एक ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डर जाते हैं इसको देख के बच्चे, इसको करते हैं, एक और करते हैं, बस लास्ट के दो तीन क्वेश्चन बचे, थोड़ी देर और रुको, सॉल्व होने वाला है, बस चैप्टर खत्म होने वाला है हम लोगों का पूरा। कह रहा है यदि y बराबर 500 e की पावर सेवन एक्स प्लस छह सौ e की पावर माइनस सेवन एक्स है तो दर्शाइए d two y upon d x two equal to उनचास वाई। सिंपल है, पिछले वाले से बहुत सिंपल है। इसमें हमें वही करना है, d two y upon d x two निकालना है। तो पहले y बराबर हमें दिया गया है, तो पहले तो d y by d x निकालो, x के सापेक्ष सीधा अवकलन स्टार्ट करते हैं, लिख लेते हैं एक बार, स्टेप लिख ही देते हैं, क्यों इतनी। Y बराबर क्या लिखा है, 500 e की पावर सेवन एक्स प्लस छह सौ e की पावर माइनस सेवन एक्स। सीधा हम dy by D x निकाल लें, x के सापेक्ष सीधा अवकलन कर रहे हैं, तो 500 e की पावर 500 कांस्टेंट है बाहर, e की पावर x का e की पावर x होता है, सेवन एक्स लिखा है, तो सेवन एक्स का दोबारा करेंगे तो क्या आ जाएगा सेवन, ऐसे ही प्लस, इसको ब्रैकेट लगा लेते हैं, ऐसे ही 600 बाहर e की power minus seven x, minus seven x का दोबारा से करेंगे तो माइनस का सेवन आ जाएगा। यहां तक बात समझ में आ गई, बस सिर्फ एक बार अवकलन किया और कुछ नहीं। ये 500 हो गया, e की पावर सेवन एक्स, सात हो गया, e की 600, e की पावर माइनस सेवन एक्स, कोई दिक्कत नहीं, सात कांस्टेंट है बाहर ले लो dy by D x, क्योंकि हमें उनचास लाना भी है, इसलिए सात कांस्टेंट है बाहर ले लो, 500 e की पावर सेवन एक्स बचेगा, और ये माइनस आगे ले लो, आगे क्या प्लस के साथ ये माइनस हो जाएगा, ये आ जाएगा 600 e की पावर माइनस सेवन एक्स। बात क्लियर है यहाँ से? एक बार अवकलन किया और कुछ नहीं, इसका अवकलन कर दिया 500 कांस्टेंट, e की पावर सेवन एक्स का e की पावर सेवन एक्स, सेवन एक्स का दोबारा किया सेवन, छह सौ कांस्टेंट बाहर e की पावर माइनस सेवन एक्स का e की power minus seven x, seven x का दोबारा किया माइनस के तो माइनस का सेवन, सात दोनों जगह से कॉमन, ये माइनस होके प्लस होके माइनस हो गया। अब आगे चलते हैं d two y d x two की तरफ, दोबारा अवकलित करते हैं, अभी आंसर आ रहा है तुरंत। दोबारा अवकलन करेंगे, सात कांस्टेंट है बाहर रहने दो, इसका अवकलन करते हैं, सब अलग अलग है, 500 का तो कांस्टेंट है बाहर रहने दो, e की पावर सेवन एक्स का फिर से e की power seven x, seven x का दोबारा करेंगे तो सेवन आ जाएगा, फिर से माइनस लगा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, छह सौ ई की पावर माइनस सेवन एक्स का करेंगे माइनस सेवन एक्स रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। अब माइनस सेवन एक्स का जब दोबारा से करोगे तो फिर से माइनस सेवन आ जाएगा, फिर से वही काम करते हैं, सात बाहर ले लेते हैं। जैसे ही आप सात बाहर लेते हो, एक सात पहले से बाहर है, मतलब कि सात और ये सात बाहर आके कितने हो जाएंगे उनचास, सात सत्ते उनचास। यहाँ क्या बचा पांच सौ ई की पावर सेवन एक्स, ये माइनस है, ये माइनस के साथ मिलकर क्या हो जाएगा प्लस, ये क्या बचा छह सौ ई की पावर माइनस सेवन एक्स। क्या लिखा है ब्रैकेट के अंदर, ये पांच सौ ई की पावर सेवन एक्स प्लस छह सौ ई की पावर माइनस सेवन एक्स क्या लिखा है, ये वाई ही तो लिखा है, लिख दो ना वाई। तो यहां से हो गया sir d two y upon d x two equal to उनचास और ब्रैकेट में लिखा है वाई, ये हम देख सकते हैं ऊपर में फलन दिया गया y, just prove it, prove हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, और तीन से चार नंबर में बन जाता है क्वेश्चन आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं। बस दो बार हमें अवकलन करना है और आसान है, इस बार अवकलन भी बहुत आसान है, कुछ भी ऐसा पेचीदा नहीं। ई की पावर एक्स का हमें पता ही है कि सेम रहने वाला है, बस एक्स की जगह सेवन एक्स रखा उसका दोबारा कर देना है, बाकी चीजें आसान है, देखते जाओ आराम से, स्टेप वाइज करते जाओ। गुणा भाग नहीं करना, ये ना सोचना कि सात का हम इसमें गुणा कर लें छह का, फिर कुछ लंबा चौड़ा बन जाएगा, आंसर आ जाएगा, कैलकुलेशन बहुत बढ़ जाएगी। उनचास कॉमन फिर लोगे फिर से वही बन जाएगा जो अंदर लिखा है, क्योंकि पता है उनचास कॉमन लेना ही पड़ेगा, लेकिन कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो जाएगी। अब सात बना पैंतीस हो जाता, फिर से सात में गुणा होता, फिर हमारे पास कुछ बड़ा सा बनता, तो जोड़ घटाना गुणा भाग ज्यादा हो जाता। बस इसको ये थोड़ा दिमाग रखना, सात को अलग रखो, कॉमन निकालते रहो, दो बार सात कॉमन बाहर निकालोगे उनचास बन जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा। क्लियर है सभी को यहां तक? यहां तक बात समझ में आ गई सभी को? कोई डाउट तो नहीं? अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है पंद्रह नंबर, एक मिनट। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि c ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, के लिए x माइनस ए का square plus y minus b का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, तो सिद्ध कीजिए कि ये पूरा तिरमझाम जो दिया गया है a और b से स्वतंत्र एक स्थिर राशि है। अच्छा, मतलब इसका जब अवकलन करो, कुछ ये सब निकालो, जब इसका अवकलन करके, मतलब dy by D x भी निकालो, d two y by d x two भी जब निकालो, ये सब चीजें, तो ए बी से स्वतंत्र हो और एक्स वाई भी नहीं हो, मतलब एक स्थिर चर राशि मिलेगा, ए बी भी नहीं होगा और स्थिर राशि का मतलब है कोई अदिश मान होगा, कांस्टेंट मान होगा, और एक्स वाई भी नहीं होगा। जब इसका अवकलन करके तुम निकालोगे तो आपको जो मान आएगा वहां पे ए बी भी आपको नहीं मिलना चाहिए, एक्स वाई भी नहीं मिलना चाहिए। बस यही क्वेश्चन में ये दिखाना है। और ये कुछ गंदा सा लिखा है, ये जो गंदा सा लिखा है ना, इसका जब आप हायर स्टडीज में जाओगे आगे, बीएससी ग्रेजुएशन में, बीटेक वगैरह में जाते हो, अभी तो कोई मतलब नहीं इस बात को बोलने का, आगे आपको इसको यूज समझ में आएगा। ये कुछ लिखा है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज लिखी है जो वहां पे काम आती है, बट अभी हम लोगों का इससे कोई लेना देना नहीं। हमें तो सिर्फ इतना दिख रहा है सर कि हम इतना जानते हैं कि ये sir d y by d x लिखा है, मतलब कि एक बार अवकलन हुआ है ये, और ये दो बार अवकलन हुआ है, तो हमें इसका एक बार पहले अवकलन करना है, फिर इसी का दोबारा अवकलन करना है और वो सारी वैल्यू उठा के जो निकल के आएंगे वो इस इक्वेशन में पुट करना है, फिर देखा जाएगा क्या आएगा। वही काम हमें करना और कुछ नहीं, यही हमें पता है, तो वही स्टार्ट करना है और कुछ नहीं। जो दिया गया है हमारे पास समीकरण उसको x के सापेक्ष अवकलित कर दो तो dy by D x निकल आएगा, उसी को दोबारा अवकलित कर देंगे तो d two y by d x two निकल आएगा, फिर इस समीकरण में रख लेंगे। उठाते हैं पहले समीकरण, क्या दी गई है हमें, दिया गया है x माइनस ए का whole square plus y minus b का होल स्क्वायर बराबर सी स्क्वायर। हम सीधा x के सापेक्ष अवकलन स्टार्ट कर रहे हैं, x के सापेक्ष अवकलन करने पर परेशान नहीं होना, क्वेश्चन बहुत आसान है, बस देखने में डरावना है। अवकलन करने पर x के सापेक्ष अवकलन कर दो भाई, करते हैं। <coughs> यहां अवकलन करेंगे x के सापेक्ष two x minus a, x minus a का दोबारा से होगा वन हो जाएगा, ये तो हम लिख सकते हैं डायरेक्टली ना, टू ये नीचे आ गया, x minus a two minus one one हो गई पावर, x माइनस ए का दोबारा करेंगे तो वन हो जाएगा, प्लस ऐसे ही इसका कर रहे हैं two y minus b, y का दोबारा करेंगे तो y का हो जाएगा dy by D x और सी स्क्वायर कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा। यहां से dy by D x निकाल लेते हैं, dy by D x ये उस साइड गया माइनस का टू एक्स माइनस ए, ये भाग में आ गया two y minus b, two से टू उड़ गया, क्या बचा माइनस का x upon a upon y minus b. ये एक बार अवकलन होकर आ गया हमारे पास। जब हमने इस फलन को एक बार अवकलित कर दिया तो dy by D x का जो मान है वो हमने यहां पर निकाल लिया। ठीक, यहां तक कोई समस्या तो नहीं, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं। अब इसी को क्या करते हैं, दोबारा से अवकलित करते हैं, क्योंकि d two y by d x two भी चाहिए, तो अवकलित करते हैं d two y upon d x two. अब दोबारा से जब हमें अवकलित करना है इसको तो हमें भाग नियम लगाना ही पड़ेगा। अंश और हर में दो फलन लिखे तो सीधे स्टार्ट करते हैं, हर का स्क्वायर मतलब कि y माइनस बी का होल स्क्वायर, हर को छोड़ा y माइनस बी को छोड़ा, अंश को अवकलित कर रहे हैं माइनस एक्स माइनस ए, तो कितना आ जाएगा माइनस का वन, सिंपल माइनस वन आएगा। लिख देते हैं यार एक बार, कंफ्यूज हो जाओगे ऐसे। हम सीधे अंश का अवकलन करेंगे d y by d x क्या है माइनस का एक्स अपॉन ए, तो एक्स अपॉन ए माइनस के साथ, ठीक। फिर माइनस का चिन्ह, इस बार किसको छोड़ा, अंश को छोड़ा, तो ये माइनस माइनस प्लस कर देगा एक्स माइनस ए, और हर का अवकलन कर दिया d y by d x y minus b का अवकलन कर दिया। ठीक, यहां तक बात clear. D two y upon d x two निकाल लेते हैं यहां से, ये हो गया हर का तो ऐसे ही रहेगा, हर को ऐसे ही लिख दो, y minus b y minus b रहेगा, माइनस एक बाहर आ जाएगा तो माइनस इसको बाहर ले लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं, माइनस तो बाहर आ गया। X माइनस ए का करेंगे वन आएगा, प्लस x माइनस ए को छोड़ा, y माइनस बी का करेंगे तो dy by D x आ जाएगा, ठीक। यहाँ पर क्या आ जाएगा, फिर से dy by D x बन जाएगा, और dy by D x हम लोग निकाल चुके हैं तो उसकी वैल्यू यहाँ पर पुट कर दो, कोई दिक्कत नहीं। क्या है, माइनस का x minus a upon y minus b, यहाँ पर उठा के रख दो, तो dy upon d two y upon d x two क्या हो जाएगा, यहाँ से माइनस का y upon y minus b plus x minus a, और ये आ गया माइनस का x माइनस ए गुणा में है माइनस एक्स माइनस ए और अपॉन में y minus b, y minus b, ये आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये हमारे पास नीचे जो चल रहा है उसको लिखा रहने दो, y माइनस बी का होल स्क्वायर, बड़ा गंदा सा बन रहा है, कोई नहीं। ये दोनों स्क्वायर हो जाएंगे, माइनस ये आगे हो जाएगा, y माइनस बी हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। चलो पहले एक बार लिख लेते हैं पूरी बात जो इधर है, d two y upon d x two क्या बन रहा है, माइनस वाई माइनस बी, इसको ऐसे रहने देते हैं, minus y minus b plus ले लो भाई, प्लस क्या माइनस हो जाएगा, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, इसको माइनस कर लो भाई, माइनस एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर, ठीक, और नीचे है y माइनस बी, ठीक, और नीचे इधर क्या है, y माइनस बी का होल स्क्वायर, एलसीएम ले लो इधर, d two y upon d x two हमारे पास कुछ निकल के आ जाएगा, एलसीएम लेंगे तो माइनस का y माइनस बी का whole square minus x minus a का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर है ना, हम्म होल स्क्वायर, अपॉन में क्या आ जाएगा, y माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक। क्या हो सकता है अब, अच्छा ये y माइनस बी एलसीएम, नीचे y माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक, यहाँ पर एलसीएम ले लिया, ये आ गया, ये ऐसे आ गया, ये हमारे पास ऐसे रखा, इसको इसके साथ ले लो तो d two y upon d x two जो आ गया वो आ गया माइनस का y माइनस बी का होल स्क्वायर माइनस का x माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन में आ गया y माइनस बी का होल क्यूब। ये भाई आ गया d two y upon d x two पूरा सॉल्व होने के बाद इतना मिला हमें d two y upon d x two. कुछ कटा फिटा तो है नहीं, आंसर यही आया है, ठीक है, जैसा आया है वैसा रखा जाएगा। अब हमारे पास d y by d x भी है, d two y by d x two भी है, आप सीधे इसको उठा के यहाँ पर रखना है, कुछ नहीं करना है, सीधे इसी फार्मूले में पूरी चीजें रखनी है। क्या है फार्मूला हमारे पास, जो चीज दी गई है, one plus d y upon d x का whole square by d y by d x का ये इसका होल स्क्वायर कर देते हैं भाई, चलो इधर ही लिखते हैं सीधा, one plus d y by d x कितना आया है, D y by d x आया है, x minus a y minus b, इसका होल स्क्वायर कर दो, x माइनस ए माइनस के साथ है और y माइनस बी इसका होल स्क्वायर, ठीक, होल स्क्वायर हो गया। आगे इसकी होल पावर थ्री बाई टू, इसकी होल पावर थ्री बाई टू, डरना नहीं पावर आवर से, सब अभी आसान हो जाएगा। इसके बाद नीचे क्या है, नीचे हमारे पास दिया गया है d two y upon d x two, तो d two upon d two y upon d x two की वैल्यू डायरेक्टली हम लोग निकाल ही लिए हैं, ये, ये यहाँ पे रख देते हैं। ये क्या है, माइनस का y माइनस बी का whole square minus x minus a का होल स्क्वायर और बटे में y माइनस बी का होल क्यूब। अब चलते हैं भाई आगे, हम्म, एलसीएम ले लो, ऊपर तो एलसीएम लेना ही पड़ेगा, ले लेते हैं। ध्यान से देखो, सॉल्व करो इसे, अभी आंसर आएगा। इसको एलसीएम ले लो, y माइनस बी प्लस का, इसका होल स्क्वायर था ना यार, होल स्क्वायर है ना, हाँ होल स्क्वायर लगा है ना, होल स्क्वायर लगा है, तो एलसीएम ले लेने से पहले इसको खोल देते हैं भाई पहले। तो ये आ गया वन प्लस एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर और y माइनस बी का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू और बटे में हमारे पास ये है ही पूरा माइनस का y माइनस बी का whole square minus x minus a का होल स्क्वायर बटे y माइनस बी का होल क्यूब। इसका आप एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लेते हैं तो ये आ गया y माइनस बी का whole square plus x minus a का होल स्क्वायर बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा y माइनस बी का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू और बटे में जो चल रहा है उसको लिख लो भाई, क्या चल रहा है, ये है y माइनस बी का whole square minus y minus b का whole square minus x minus a का होल स्क्वायर और बटे में हमारे पास क्या है y माइनस बी का होल स्क्वायर। अच्छा एक चीज देखो, अगर हमारे पास क्वेश्चन क्या दिया गया था, x माइनस ए का whole square plus y minus b का होल स्क्वायर बराबर सी स्क्वायर है। ये काम या पहले ही कर सकते थे, इतना बार बार लिख रहे हैं यहाँ पर, एक काम ये पहले हो सकता था। अगर यहाँ से माइनस कॉमन ले लो तो y माइनस बी का whole square plus x minus a का होल स्क्वायर, वो चीज सी स्क्वायर के बराबर है। ये यार चीज पहले कर लेते तो बहुत आसान हो जाती। यहाँ से क्या कर सकते थे, देखो d two y upon d x two अगर देखो, यहाँ से अगर हम क्या करें ऊपर अंश से हम माइनस कॉमन ले लें तो क्या बन जाएगा y माइनस बी का होल स्क्वायर, ये हमने माइनस कॉमन लिया, और ये प्लस x माइनस ए का होल स्क्वायर, ठीक, इसका होल स्क्वायर है यहाँ पर, और बटे में हमारे पास जो है उसको बना रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, तो इतना लिखना नहीं पड़ता। तो ये d y by d x two जो आ गया, इसकी जगह हम सीधे लिख सकते हैं माइनस, ये हमारे पास सी स्क्वायर लिखा है, देखो पहले क्वेश्चन से जो हमें दिया गया है, ये सीधा सी स्क्वायर लिखा है और नीचे आ गया y माइनस बी का होल क्यूब। ये देखो तो बहुत आसान हो जाता है यार, इतना बार बार नहीं लिखना पड़ता। इसको हटा लेते हैं यार, हम्म, कहाँ पे ये जो रखा है ना इसकी जगह सी रख देते हैं, मिटना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं।
इसकी जगह सीधे सी रखते हैं, क्यों बार बार इतना लिखें, तभी बहुत लंबा चौड़ा लग रहा है मुझे, आप लोगों को भी कंफ्यूजन नहीं होगा। सीधे इसकी जगह सी रखो भाई, क्या करो, ये तो अपॉन में है, d two y upon d x two की वैल्यू क्या है, माइनस का सी स्क्वायर अपॉन डी, ये लिख दो सीधा, माइनस का सी स्क्वायर बटे वाई माइनस बी का होल क्यूब। अब थोड़ा छोटा छोटा लगेगा यार, बड़ा बार बार लिखना पड़ रहा है, बस सीधे इसको उठा के यहाँ पे सी स्क्वायर रख दो। अब यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, वही काम कर लेंगे फिर से। तो यहाँ से हो गया one plus x minus a का whole square y minus b का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू बटे में माइनस का सी स्क्वायर बटे वाई माइनस बी का होल क्यूब। अब एलसीएम ले लो यहाँ पर, तो ये हो गया y माइनस बी का whole square plus x minus a का होल स्क्वायर और बटे में हमारे पास क्या हो जाएगा, y माइनस बी का होल स्क्वायर बटे माइनस सी स्क्वायर और y माइनस बी का होल क्यूब। ठीक, ये पावर हमारे पास थ्री बाई टू चल रही है, इसको चल लें तो कोई दिक्कत नहीं, ये पावर में थ्री बाई टू हमारे पास चल ही रहा है, कोई समस्या ही नहीं है। ठीक, फिर से देखो y माइनस बी का whole square plus x minus a का होल स्क्वायर, वही y माइनस बी का whole square plus x minus a का होल स्क्वायर, फिर से सी स्क्वायर बनना है, फिर से ये सी स्क्वायर रख दो इसकी जगह, सी स्क्वायर रख दें इसकी जगह तो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा सी स्क्वायर की पावर सी स्क्वायर बटे y माइनस बी के होल स्क्वायर की पावर, धीरे धीरे सब खत्म हो रहा है, थ्री बाई टू बचा ऊपर, नीचे हमारे पास क्या बचा, माइनस सी स्क्वायर की पावर y माइनस बी का होल क्यूब। अब इसको सॉल्व कर लो पावर, ये थ्री बाई टू है, ये पावर टू है, तो टू के साथ जब ये गुणा में होगी, पावर की पावर होती है तो गुणा हो जाती है, तो टू से टू कट जाएगा, ये ऊपर बचेगा सी क्यूब, नीचे क्या बचेगा y माइनस बी का, यहाँ भी पावर टू से टू कट जाएगी, क्या बचेगा क्यूब, बटे में नीचे क्या बचेगा माइनस का सी स्क्वायर बटे y माइनस बी का होल क्यूब, क्यूब से क्यूब उड़ गया भाई, सी स्क्वायर से ये उड़ गया, माइनस का केवल क्या बच गया सी। बहुत सही, सब देखो फ्री हो गया एकदम। आंसर जो आया वो क्या आया, माइनस का सी। थोड़ा सा प्रोसेस लॉन्ग है, लेकिन बस थोड़ी चीजें याद रखनी कि कहां पर क्या बनना। अगर हम इसकी जगह सी नहीं रखते, मान लो जैसे हम आगे चल रहे थे तो ऐसे आगे चलते तो फिर आगे बहुत और लंबा हो जाता, रख देते बाद में सी आता, आंसर तो सी आता माइनस सी, लेकिन हमें ये चीजें देखते रहना कि जैसे y माइनस बी का whole square minus x minus a का होल स्क्वायर, यहाँ भी माइनस है, दोनों माइनस के अगर माइनस बाहर ले ले तो ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, जब दोनों प्लस हो जाएंगे तो सेम चीज ये सी स्क्वायर मिल जाएगी। तो इसकी जगह सी स्क्वायर रख दो तो ये आसान हो गया, छोटा बना, तो यहाँ से ये छोटा हुआ, और यहाँ जैसे ही एलसीएम लिया तो यहाँ जो ये बना ये भी सी स्क्वायर बन गया, तो ये भी छोटा हो गया, ये सी स्क्वायर हो गया, ये सी स्क्वायर हो गया, और ऊपर सॉल्व करो सी से सी कैंसिल ही हो रहे हैं, ये हमारे पास नीचे वाला कैंसिल हो जाएगा, केवल एक सी बचेगा। देख लो बढ़िया क्वेश्चन है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी बार लॉन्ग में पूछा गया क्वेश्चन है, इसीलिए काफी बोर्ड्स में, ऐसा नहीं कि सिर्फ यूपी बोर्ड में पूछा गया है, यूपी बोर्ड में तो अभी आया था पिछले ही कुछ टाइम में, बिहार बोर्ड में पूछा गया है, हर बोर्ड में मैक्सिमम आया हुआ क्वेश्चन है, एमपी बोर्ड छत्तीसगढ़ बोर्ड में देखोगे तो मैक्सिमम इसी सेम पैटर्न पर क्वेश्चन है, इसी प्रकार का क्वेश्चन है, यही चीज निकालनी है। यहाँ चीज अब कभी-कभी चेंज भी कर देता है, लेकिन क्वेश्चन का पैटर्न लगभग सेम है और इसी पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे गए हैं काफी बार। हमें कुछ नहीं करना, इसका एक बार अवकलन कर दो तो dy by D x आएगा, दोबारा अवकलन करेंगे तो d two y by d x two आएगा। जो दोनों चीजें इकट्ठी हुई हैं, d y by d x I, d two y, इसको पूरे को उठा को इस समीकरण में रख दो। जैसे इस समीकरण में हमने सब चीजें रखी तो हमने देखा कि सब कट पिट के आखिर में वही बच रहा है जो ये क्वेश्चन में कह रहा था कि ए बी से स्वतंत्र एक स्थिर राशि हो, ए बी भी नहीं है, एक्स वाई भी नहीं है, स्वतंत्र राशि मतलब कि क्या होगी, कांस्टेंट राशि। सी का मान क्या है, जीरो से बड़ा, मतलब कोई अदिश मान है, वही हमारे पास कांस्टेंट मान दिख रहा है, मैं माइनस सी, वही इसका राइट आंसर है। क्लियर हुई सभी को बात, सबको समझ में आई ये बात कि कैसे हुआ क्वेश्चन? कुछ नहीं करना, सिंपल बस सेम पैटर्न के हिसाब से चलो, जो आ रहा है उसे आने दो, बस ध्यान देते रहो कि कहां पर क्या बन रहा है, स्टेप बाय स्टेप चलो, गलती नहीं होगी, आराम से आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, अंतिम क्वेश्चन एक बच रहा है। इस प्रकार का भी क्वेश्चन कभी-कभी बन जाता है कि e की पावर cos x के सापेक्ष साइन स्क्वायर x का अवकलन ज्ञात करो। आसान होता है बहुत, एक बार सीख लेंगे सारे क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। इसमें क्या करना होता है, जैसे e की पावर cos x एक अलग फलन दिया गया है और हमें साइन स्क्वायर x एक अलग फलन दिया गया है, दो अलग अलग फलन दिए गए, एक को मान लो कुछ भी मान लो, इसको मान लो मान लो u मान लिया, इसको v मान लो, आप p q कुछ भी मान लो, दो जो फलन हो दो अलग अलग जिसके सापेक्ष जिसको करना उनको अलग अलग मान लो, u v मान लो, पी क्यू मान लो, कुछ भी मान लो। अब ध्यान से पढ़ो पहले एक बार, किसका अवकलन करना है, e की पावर cos x का साइन स्क्वायर x के सापेक्ष। अच्छा, जब हम x के सापेक्ष y का अवकलन करते हैं तो हम क्या लिखते हैं, dy by D x, यही तो लिखते हैं, x के सापेक्ष y का अवकलन। यहां पर हमें क्या करना है, e की पावर cos x के सापेक्ष, मतलब e की पावर cos x के सापेक्ष किसका अवकलन करना है हमें, हमें अवकलन करना है साइन स्क्वायर x का। तो e की पावर cos x के सापेक्ष हमें किसका अवकलन करना है, साइन स्क्वायर x का। ये मतलब y की जगह पर साइन स्क्वायर x है, x की जगह पर e की पावर cos x है। इसको हमने क्या माना है, u, मतलब कि ये हमें क्या निकालना है, du हो गया, क्योंकि साइन स्क्वायर x हमने u माना है, ए, जो हमारे पास ये v है किसके सापेक्ष करना है, e की पावर cos x के सापेक्ष, हाँ इसी के सापेक्ष करना है sine square x। Sine square को हमने v माना है तो ये हो जाएगा dv, और नीचे क्या है, cos x के सापेक्ष करना है तो ये हो जाएगा du। बस मतलब कि dv अपॉन du हमें क्या करना है, यहाँ पर फाइंड करना है। और dv अपॉन du कैसे फाइंड होगा, इसके लिए आप dv अपॉन dx और du अपॉन dx दोनों का x के सापेक्ष अवकलन कर दो, dx से dx हट जाएगा, du अपॉन dv आ जाएगा। अरे मतलब कुछ नहीं करना है, इसको भी x के सापेक्ष अवकलित कर दो, इसको भी अवकलित कर दो, फार्मूले में रख दो, आंसर आ जाएगा। देखो करते हैं, दोनों को x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं, कुछ नहीं, x के सापेक्ष अवकलन करो तो du अपॉन dx क्या आ जाएगा, e की पावर cos x का हो जाएगा e की power cos x, cos x का दोबारा कर देंगे माइनस का sin x आ जाएगा, मतलब आ जाएगा du by D x बराबर आ गया e की पावर कॉस एक्स माइनस आगे ले लो और साइन एक्स, ठीक। ऐसे ही हम dv अपॉन डी एक्स निकाल लेते हैं, तो dv अपॉन डी एक्स क्या हो जाएगा, ये साइन स्क्वायर एक्स है, पहले v लिख दें क्या एक बार, v एक बार लिख देते हैं, v बराबर है साइन स्क्वायर एक्स, यहां से निकालते हैं dv बाई डी एक्स, इसको भी x के सापेक्ष अवकलन कर दो, two sine x cos x, sine x का दोबारा करेंगे कॉस एक्स आ जाएगा, ये dv बाई डी एक्स आ गया, ये आ गया du by D x. अब यहां से हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था du by dv, ये तो निकालना है। साइन स्क्वायर एक्स किसका, e की पावर कॉस एक्स के सापेक्ष साइन स्क्वायर एक्स का अवकलन करो, मतलब d x dv upon du हमें निकालना है, ठीक, dv अपॉन du हमें यहां से निकालना है क्योंकि u के सापेक्ष e की पावर कॉस एक्स के सापेक्ष इसका अवकलन करना है। तो यहां पर रख देते हैं dv बाई डी एक्स हमारे पास क्या आया है, ये आया है two sine x cos x, और du हमारे पास क्या आया है, e की पावर कॉस एक्स और माइनस का साइन एक्स, ठीक, साइन एक्स से साइन एक्स उड़ गया तो dv बाई डी एक्स आ गया, dv बाई डी यू आ गया, माइनस का टू कॉस एक्स अपॉन में e की पावर कॉस एक्स। E की पावर कॉस एक्स को बहुत ज्यादा ऊपर ले जा सकते हो और इससे ज्यादा कुछ नहीं हो सकता, तो dv अपॉन du आ गया माइनस का कॉस एक्स और e की पावर माइनस का कॉस एक्स, यही इसका आंसर है। बस ये चीज याद रखना, u v दो फलन मानो, दोनों को x के सापेक्ष अवकलन कर दो और ये देख लो किसके सापेक्ष किसका करना है। मैं ये लिखा था e की पावर कॉस एक्स के सापेक्ष, मतलब ये नीचे रहेगा, ये क्या था u, तो u नीचे कर दिया, इसका करना तो ये ऊपर रहेगा तो d ऊपर रहेगा, तो dv बाई डी एक्स जहां आया उसको ऊपर लिख लो, du अपॉन डी एक्स जहां आया उसको नीचे लिख लो, सॉल्व कर लो, आंसर हो जाएगा। बस इनको ऊपर नीचे का थोड़ा पैटर्न याद रखना। क्यों dv अपॉन du लिखा, क्योंकि u के सापेक्ष v का अवकलन करना है, e की पावर कॉस एक्स के सापेक्ष साइन स्क्वायर का अवकलन करना है, इसलिए हमने dv अपॉन du लिखा। Du अपॉन dv कब होता, जब साइन स्क्वायर के सापेक्ष हम इसका अवकलन कर रहे होते, जिसके सापेक्ष हो उसको नीचे और जिसका कर रहे हो उसको ऊपर। बस इतनी चीज याद रखो, आंसर आ जाएगा, राइट है। बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं है। बाकी आप दोनों का अवकलन, अवकलन करने के लिए जो फलन होंगे बहुत आसान होंगे, आराम से अवकलन करो और दोनों का भाग लगा दो, जिसके सापेक्ष जिसको करना है सापेक्ष वाला नीचे रहेगा, जिसका अवकलन करना है वो ऊपर रहेगा, भाग लगा दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये बात हो गई हम लोगों के अवकलन के बारे में। सारे टाइप के हम लोगों ने क्वेश्चन कर लिए। श्रृंखला नियम से स्टार्ट किया था, श्रृंखला नियम हो गया था हम लोगों का, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों का अवकलन कर लिया, फिर अस्पष्ट फलन थे जो मिक्सचर वाले फलन जहाँ एक्स वाई दोनों दे जाते थे, हम पूरी लाइन का एक्स के सापेक्ष अवकलन कर लेते थे। फिर चर घातांकी फलन आए, लघुगणक फलन आए, लॉग के उपयोग पर जो फलन आए, फलन की घात जो फलन होती है जो हमें लॉग लेना पड़ता है उसका यूज हो लिया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फलन की घात फलन, क्वेश्चन कंफर्म है वहां से, श्योर क्वेश्चन है फलन की घात फलन से, और प्राचलिक फलनों का अवकलन, दोनों बहुत सभी मतलब एक प्रकार से इंपॉर्टेंट है, चांसेस रहते हैं किसी ना किसी से दो तीन क्वेश्चन बनते ही हैं, सबसे कहो एक एक, एक दो दो क्वेश्चन मिले, क्योंकि आना भी तो है पूरे कैलकुलस से 45 नंबर का। तो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर था हमारे पास जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसका पहला चैप्टर आज हम लोगों ने फिनिश कर लिया है, जिसका नाम है Continuity And Differentiability।
पार्ट टू है, पार्ट वन कंप्लीट करके पार्ट टू देखना। पार्ट वन भी फ्राइडे को पड़ गया था, आज पार्ट टू संडे को पड़ गया, तो दोनों संडे का टाइम है। अगर किसी ने पार्ट वन भी नहीं देखा है तो पार्ट वन भी कंप्लीट करो, पार्ट टू भी साथ में। जब दोनों तुम कंप्लीट करके बैठोगे तो तुम्हें लगेगा कि नहीं दोनों का रिवीजन हो गया, सच में रिवीजन हो गया जब तुम दोनों अच्छे से कंप्लीट करोगे। कॉपी के साथ जो क्वेश्चन मैंने कराए सारे क्वेश्चन एक बार लगा डालना, सारे क्वेश्चन लगा डालना, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएं, पूरा रिवीजन हो जाएगा, पूरा रिवाइज हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो अगला जो वन शॉट आएगा, अभी कैलकुलस के ही चलेंगे, फिर अब लगातार कैलकुलस के करेंगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। तो अब अवकलन के अनुप्रयोग का जो हमारे पास अगला वन शॉट होगा वो आपको नेक्स्ट संडे तक आपको मिल जाएगा, ठीक है। बाकी लाइव हम लोग मिलते रहेंगे बृहस्पति शुक्र, और वहाँ पे जो भी डाउट होंगे वो आप हमसे पूछ सकते हो, मिलते रहेंगे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।